हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Doubtnut की इस क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि आप सबको पता है कि हमारी वन शॉट की जो सीरीज है वो शुरू हो गई है, और अगर हम अपने सब्जेक्ट की बात करें, सामाजिक विज्ञान की बात करें, एस एस टी की बात करें, तो उसका एक जो चैप्टर था भारत में राष्ट्रवाद, वो मैंने कंप्लीट करवा दिया है। काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ भी आए हैं। तो दूसरा जो चैप्टर था वो था यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, वो भी मैं करवाऊंगा, लेकिन इस चैप्टर की डिमांड बहुत आ रही थी, bhumandlikrit vishva ka banna, है ना। और इस चैप्टर को मेरे को करवाना है, दो तीन चैप्टर और बचे हुए हैं जिनकी डिमांड बहुत ज्यादा आ रही है, तो जल्दी जल्दी अब लेक्चर्स आएंगे आपके। बाकी अभी के इस लेक्चर की हम बात करें तो ये चैप्टर जो हम डिटेल में करने वाले हैं वन शॉट, कम से कम वक्त में मैं डिटेल में पढ़ाने की कोशिश करूंगा, और बहुत ही प्यारा सा जो है ये चैप्टर होने वाला है, है ना। चलिए तो बिना टाइम को वेस्ट किए हुए हम इस चैप्टर को शुरू कर लेते हैं। तो चैप्टर का नाम क्या है? मैं हमेशा बोलता हूँ, स्टार्टिंग से जब से मैंने पढ़ाना शुरू किया, मैं हमेशा से बोलता हूँ कि जब भी आपको कोई प्रॉब्लम हो ना कि भाई चैप्टर में दिक्कत, जो भी एक्स वाई जेड जो भी समस्या हो, तो इस चैप्टर के नाम पे जाओ। चैप्टर का नाम क्या है? तो ये चैप्टर का नाम है bhumandlikrit vishva ka banna। इंग्लिश में इसे हम बोलते हैं making of a global world. अच्छा, यहाँ पर किसकी बात हो रही है? यहाँ पर एक दो शब्द है बेसिकली। यहाँ पर विश्व की बात हो रही है, यहाँ पर भूमंडलीकृत की बात हो रही है, और यहाँ पर बनने की बात हो रही है। किस चीज के बनने की बात हो रही है? भूमंडलीकृत। अच्छा, आपने अगर थोड़ा सा गौर फरमाया हो कि आपके इकोनॉमिक्स में अर्थशास्त्र की हम बात करें तो उसमें भी एक चैप्टर है ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण करके, है ना। और उस चैप्टर का और इस चैप्टर में जो है डायरेक्ट संबंध है, है ना, उसके बारे में हम बात करेंगे। और आपको बेसिकली इसकी पहले सबसे पहले आउटलाइन जो है, पूरे चैप्टर का सार क्या है, इसमें हम पढ़ने क्या वाले हैं, वो सबसे पहले जो आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है ना। चलिए तो सबसे पहले देख लेते हैं बेसिकली इस चैप्टर के बारे में हम कि हम पढ़ने क्या वाले हैं। अब देखो, आज की जिस दुनिया में हम जी रहे हैं, आज की इस दुनिया में जो हम जी रहे हैं, तो आज आपको कैसी दुनिया दिखाई देती है? आपके हाथ में फोन है, ज्यादातर जो फोन होंगे आपके घरों में एम आई के होंगे, है ना, एप्पल वगैरह के थोड़े कमी होंगे, बच्चों को एप्पल कौन देता है वैसे, है ना, इनके अगर थोड़े अमीर बच्चे हैं उनके पास एप्पल के भी होंगे फोन। अब आपको क्या लगता है ये जो कंपनियां हैं ये हमारे देश की कंपनियां हैं? तो जितने भी आप फोन यूज कर रहे हो, आपके घर में जो टी वी यूज हो रहा है, आपके घर में फ्रिज यूज हो रहा है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपके देश में बने ही नहीं है। वो मतलब वो कंपनियां जो हैं आपके देश में भले ही बनाती हो, लेकिन वो कंपनियां जो हैं वो आपके देश की हैं ही नहीं। तो बेसिकली क्यों हो पा रहा है? तो मैं अगर कहूं कि वो जो है भूमंडीकृत की वजह से हो पा रहा है, भूमंडीकरण की वजह से हो पा रहा है, तो आपको कैसा लगेगा? तो भूमंडीकरण का मतलब क्या होता है बेसिकली, जब पूरा ये जो विश्व है ना, ये आर्थिक रूप से जुड़ा हुआ है, और इसकी ही बात हम जो है किसके पर्सपेक्टिव में करने वाले हैं, हम इतिहास के। जो वैश्वीकरण आप चैप्टर पढ़ोगे, थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, समझने वाला खेल है थोड़ा सा, और कहानी की तरह पढ़ेंगे इस पूरे चैप्टर को। जैसे मैं बात करूं, वो जो अर्थशास्त्र का चैप्टर है वैश्वीकरण, शायद आपके सिलेबस में होगा ना होगा, मेरे को उससे मतलब नहीं है, लेकिन उस चैप्टर में हम किसकी बात कर रहे हैं? हम उस चैप्टर में जो आधुनिक दुनिया है उसकी बात कर रहे हैं। और इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, तो वो आधुनिक दुनिया की शुरुआत कैसे हुई, ये जो पूरा विश्व है ये अभी का जुड़ा हुआ है कि हजारों सालों से जुड़ा हुआ है। अब अब के वैश्वीकरण में और पहले के वैश्वीकरण में अंतर क्या था? तो जो वैश्वीकरण चैप्टर में आप पढ़ने वाले हो अर्थशास्त्र के, उसमें उसकी शुरुआत कैसे हुई, उसकी उसकी कहानी क्या थी, उसका इतिहास क्या था, तो वो उस चैप्टर में पढ़ेंगे। मतलब जैसे मैं बोलूं कि आज के टाइम पर पूरी दुनिया जुड़ी हुई है, कैसे जुड़ी हुई है भाई? क्यों आज के टाइम पर आप देखोगे कि आप दुनिया भर के प्रोडक्ट जो है इस्तेमाल कर पाते हो। एप्पल आपके देश की कंपनी है? नहीं है भाई, अमेरिका की है। एम आई का फोन जो आप यूज करते हो आपके देश की कंपनी है? नहीं है, चाइना की है भाई। सोनी नहीं है, इंडिया की नहीं है, जापान की है। लेकिन इस्तेमाल तो कर रहे हो ना भाई, कैसे कर रहे हो? तो आज के टाइम पर आप देखोगे दुनिया बहुत फास्ट हो गई है, और ये जो फास्ट हो गई दुनिया इतनी तीव्र हो गई है, इसका सबसे जो मेन कारण है वो क्या है? Technological advancement. मतलब हमने प्रौद्योगिकी में जो है बड़े बड़ी चीजें जो हासिल की हैं, बड़े बड़े जो है हमने झंडे गाड़ रखे हैं प्रौद्योगिकी में। आए दिन आप सुनते हो कुछ ना कुछ नया डेवलपमेंट हो जाता है। प्रौद्योगिकी उस चरम सीमा में पहुंच चुकी है कि आप पूरी दुनिया को जो है चौबीस घंटे में घूम सकते हो, पूरी दुनिया में। अब भाई जब पूरी दुनिया में जो है आप चौबीस घंटे में घूम सकते हो तो आप अपनी चीजों को जो है पूरी दुनिया तक पहुंचा भी सकते हो भाई। समझ में रहे हो ना कि भाई जैसे आप यू एस की कंपनी है वो इंडिया में है, कैसे आई इंडिया में? तो यही तो भूमंडीकरण है भाई। ये पूरा विश्व जो है वो जुड़ा हुआ है और इसको हम कहीं ना कहीं वैश्वीकरण बोल देते हैं। और वैश्वीकरण का मतलब क्या है कि जो आज आप आधुनिक दुनिया देख रहे हो, आधुनिक भूमंडीकरण देख रहे हो, उसको हम वैश्वीकरण बोल देते हैं। आज भी चीजें जो है एक इधर से उधर जाती हैं भाई। आज भी जो लोग हैं वो काम की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। पहले भी जो लोग थे वो एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे, बस एक डिफरेंस था, पहले जो है हमारी तकनीक जो है इतनी एडवांस नहीं थी। मान के चलो आज जो सामान आप भेज रहे हो शायद कल तक पहुंच जाए, लेकिन आज से पांच सौ साल पहले, हजार साल पहले तीन तीन चार चार पांच पांच महीने लग जाया करते थे। लेकिन दुनिया तब भी जुड़ी हुई थी और अब भी जुड़ी हुई है। और इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, तो इस चैप्टर में हम उस दुनिया की बात करेंगे। किस दुनिया की? प्रा, आ, आ, प्राचीन दुनिया की हम बात करेंगे। बेसिकली आधुनिक दुनिया से पहले की जो दुनिया थी उसके बाद में बात करेंगे। समझ में आ गया? तो I hope आपको चैप्टर की जो आउटलाइन है वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होगी। ठीक है, अब इस चैप्टर में देख लेते हैं क्या क्या पढ़ने वाले हैं। बेसिकली हम जल्दी जल्दी देखेंगे तो उपनिवेशों का विस्तार। अब आप देखोगे उपनिवेश का मतलब क्या होता है कि कोई भी एक शक्ति जो होती है दूसरे देश पे जाके कब्जा कर लेती है, उसको अपनी कॉलोनी बना लेती है, है ना, उस पर अपना अधिकार स्थापित कर देती है, तो उसे हम उपनिवेश बोलते हैं, कॉलोनाइजेशन इसे इंग्लिश में बोलते हैं हम। उसके बाद हम बीमारी और फतेह के बारे में बात करेंगे कि भैया जब इंसान एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो सिर्फ सिर्फ व्यापार करने जाता है और कुछ करने नहीं आता। भाई व्यापार के अलावा भी बहुत सारी चीजें करता है वो, और साथ के साथ वो बीमारियां भी अपने साथ में ले जाता है। अरे भैया कोविड कैसे फैला? चाइना से उभरा था वहां, जो वहां की जगह है, अब पूरी दुनिया में फैल गया। तो ये लोग ही लोगों ने ही तो पहुंचाया होगा ना। कोई चाइना का जो बंदा है इन्फेक्टेड हो गया होगा और वो चला गया होगा यू एस में, इंडिया में, ऑस्ट्रेलिया में, तो वहां उसने पूरी दुनिया में फैला दिया, है ना। तो यहां पर बीमारी फतेह के बारे में बात, फतेह मतलब जीत के बारे में बात करेंगे। उसके बाद उन्नीसवीं सदी में जो है वैश्विक अर्थव्यवस्था का निर्माण, जो उन्नीसवीं सदी में कैसे इस पूरी वैश्विक अर्थव्यवस्था का निर्माण हुआ उसके बारे में बात करेंगे। इसमें हम प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में बात करेंगे। देखो पहला विश्व युद्ध है ना, बड़े पैमाने पर उत्पादन। प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो है अमेरिका कैसे जो है एक बड़ी जो आर्थिक व्यवस्था बन जाता है पूरी दुनिया में, इकोनॉमिक पावर बन जाता है, उसके बारे में बात करेंगे। आर्थिक मंदी के बारे में बात करेंगे, उसके असर क्या हुआ उसके बारे में बात करेंगे। फिर हम थोड़ा सा भारतीयों के बारे में भी बात करेंगे कि ये सब जब चल रहा था तो भारत की हालत क्या थी उसके बारे में हम बात करेंगे। फिर हम दूसरे विश्व युद्ध के बाद की जो स्थिति के बारे में बात करेंगे कि भाई दूसरा विश्व युद्ध हो गया, पहला भी हो गया, दूसरा भी हो गया, अब इसके बाद क्या क्या बदलाव देखने को मिले, उसकी हम बात करेंगे। फिर हम Bretton Woods Bretton Woods system जो है उसके बारे में हम बात करेंगे, ये था क्या ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन, ये जो संस्था थी क्या थी। फिर उसके बाद हम जो है आधुनिक भूमंडीकरण की बात करेंगे। और ये जो आधुनिक भूमंडीकरण है ना, तो ये आप कहां पढ़ोगे, तो ये जो आधुनिक भूमंडीकरण है वो आप अर्थव्यवस्था जो आपका सब्जेक्ट है, जो अर्थशास्त्र आपका सब्जेक्ट है, उसमें जो वैश्वीकरण चैप्टर है, ग्लोबलाइजेशन एंड इंडियन इकोनॉमी है ना, वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था, उसमें जो है यहां से स्टार्ट करेंगे हम, ठीक है। तो यहां तक की कहानी हमने तय कैसे की, जो आज का आप आधुनिक पूरी दुनिया देख रहे हो, पूरी दुनिया एक दूसरे से जुड़ी हुई है। आप हजारों, आप पूरी दुनिया का फूड खा सकते हो भाई, पिज्जा बर्गर वगैरह भारत की थोड़ी ना, हम तो भैया दाल दाल चावल रोटी सब्जी खाते थे भाई, है ना। लेकिन भाई आज के टाइम पर जो हम खाते हैं बर्गर पिज्जा वगैरह हॉट डॉग वगैरह, ये सब बाहर की है, ये सब बाहर के भोजन है, लेकिन हम फिर भी खा रहे हैं ना। तो दुनिया कहीं ना कहीं जुड़ी हुई है पूरी, है ना। तो आज की जो दुनिया जुड़ी हुई है उसका इतिहास क्या है, सिंपल सी भाषा में बोलूं तो उसका इतिहास क्या है वो हम जो है इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये देखो इस चैप्टर को थोड़ा सा हम बांट लिया, हमने चार हिस्सों में बांट लिया है, है ना। चार हिस्सों में क्या बांट लिया देखो, तो पहला है पूर्व आधुनिक दुनिया, मतलब जो आप आधुनिक दुनिया देख रहे हो इससे पहले की कहानी क्या है, मतलब क्या हुआ उससे पहले, उससे पहले जो दुनिया थी वो कैसी दिखती थी, क्या व्यापार हुआ करता था, क्या लोग एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे जैसे आज जाते हैं? हाँ हुआ करता था, सब कुछ हुआ करता था। मैंने बताया ना सिर्फ एक डिफरेंस है कि पहले जो है उतनी प्रौद्योगिकी उतनी एडवांस लेवल की नहीं थी, टेक्नोलॉजी उतनी एडवांस लेवल की नहीं थी। पहले जो काम होते हैं वो अब भी होते हैं और पहले भी होते थे और आगे होते भी रहेंगे, ठीक है। और भाई उन्नीसवीं सदी की हम बात करेंगे, उन्नीसवीं सदी में क्या क्या बदलाव आए, अंतर्विश्व अंतर्युद्ध अर्थव्यवस्था, मतलब जब युद्ध हो रहा था उस टाइम पर पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था कैसी थी उसके बारे में हम बात करेंगे। और हम युद्ध के बाद की अर्थव्यवस्था, मतलब जब युद्ध हो गया उसके बाद अर्थव्यवस्था में क्या दिखाई दे दिया, क्या क्या बदलाव नजर आए, उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो आपको शुरू से लेके एंड तक जो है इस चैप्टर में बने रहना है, और चाहो तो स्पीड बढ़ा लेना, और ज्यादा धीरे लग रही हो, वैसे मैं धीरे पढ़ाता तो नहीं हूँ, बच्चे यही बोलते हैं सर आप बहुत फास्ट पढ़ाते हो, मतलब यह है कि समझ में आना चाहिए बस, है ना। मतलब हो जाता ना कि मतलब तुम्हारा क्या है, तुम जब ये चैप्टर देख रहे हो, तुम जब चैप्टर को कंप्लीट करो उस पूरे लेक्चर को, तो आपको ऐसा लगे कि कुछ आपको प्रोडक्टिव मिला है, आपका टाइम वेस्ट नहीं हुआ है, है ना। मतलब ये होना चाहिए, है ना। एंड हमारा जो लक्ष्य ये होना चाहिए, चाहे आप इसकी स्पीड दो की स्पीड कर लो, चाहे आप नॉर्मल स्पीड पे देखो, चाहे आप स्पीड धीरे भी कर सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम बात कर लेते हैं भूमंडीकरण की, है ना। तो ये दुनिया जो है, भूमंडीकरण का मतलब क्या है, ये जो पूरी दुनिया, जैसे इसे हम बोलते हैं ग्लोबल वर्ल्ड, मतलब ये हमारा पूरा ग्लोबल, पूरा हमारा जो ग्लोब है ना, ये एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, है ना, आपस में जुड़ी हुई दुनिया, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको, है ना। और ये अभी से नहीं है, ये प्राचीन काल से है भाई। अगर आप आज से तीन हजार साल चार हजार साल पहले की बात करोगे, यहां तक कि आप जब आज से पांच छह हजार साल पहले भी जाओगे, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, इन जब इनकी खुदाई हुई तो इनमें जो हमें ट्रेसेस मिलते हैं, बेसिकली जो हमें अवशेष मिलते हैं, उनसे यह पता चलता है आपस में एक दूसरे से व्यापार किया करते थे। तो ये जो दुनिया आज आप देख रहे हो कि भाई आज एक इंसान एक जगह से दूसरी जगह जाता है व्यापार करने, ये अभी का कोई नया नई चीज नहीं है, ये दुनिया अभी की जुड़ी हुई नहीं है, ये आज से पांच हजार साल पहले, छह हजार साल पहले की जुड़ी हुई है, है ना, प्राचीन काल से, है ना। और जब ये आपस में दुनिया जुड़ी हुई है तो देखो, जब आपस में दुनिया जुड़ी हुई है, भूमंडीकरण है, तो देखो यहां पर विजय, व्यापार और रोग, लड़ाइयां भी होंगी भाई, फतेह भी मिलेगी, है ना, व्यापार भी होंगे, रोग भी एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे, और खाने की खाने का जो सामान है ये भी एक जगह से जाएंगे एक दूसरी जगह पर। अरे भैया आज के टाइम पर जो नूडल्स खाते हो, मैगी खाते हो, ये हमारे देश की नहीं है। मोमोज खाते हो, ये हमारे देश के हैं क्या? हमारे देश के नहीं है भाई, हमारे देश की तो जलेबी है, समोसे हैं, है ना, फिर भी खाते हो ना, ये पूरी दुनिया में खाए जाते हैं भैया, हम अकेले नहीं खा रहे, पूरी दुनिया में खाए जाते हैं, है ना। तो भैया जब ये आपस में दुनिया जुड़ी हुई है तो वहां से हम बहुत सारी चीजें जाते हैं। जब एक इंसान एक जगह से दूसरी जगह जाता है और मान लो वो किसी भी काम से जाता हो, तो भाई वो अपने साथ में जो अपनी सारी चीजें लेके जाता है, अपनी जो सारी सांस्कृतिक चीजें, संस्कृति मतलब कल्चर। अरे एक बात बताओ, आपका जो है मान के चलो आप जो हो यू पी के हो, आप जाओगे दक्षिण भारत में, मान के चलो केरला चले गए, तमिलनाडु चले गए, कुछ तो अपने साथ लेके जाओगे भाई, कुछ तो सिखाओगे वहां पर जाके जब नए नए दोस्त बनाओगे तो, और जब वो आपसे सीखेंगे और आपकी कोई चीज पसंद आ गई उन्हें तो वो ट्राई भी करेंगे। जैसे हम लोग साउथ इंडियन खाना खाते हैं, डोसा, इडली, सांबर, ये सब क्या है भाई, ये साउथ इंडियन फूड है। और वहां पे तो डेली खाना की तरह खाते हैं, लेकिन हम तो वहां पर टेस्ट करने के लिए खाते हैं भाई, बहुत अच्छा लगता है। और आपको बहुत सारे इधर यू पी में, दिल्ली में, हरियाणा में साउथ इंडियन रेस्टोरेंट मिल जाएंगे, वहां पर साउथ इंडिया के लोग हैं खुद वहां पर रेस्टोरेंट चला रहे हैं, बड़े बड़े रेस्टोरेंट, भीड़ लगती है वहां पर, लाखों करोड़ों का टर्नओवर है उनका। अब यहाँ पर जब वही कह रहा हूँ ना, जब एक इंसान एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, वो ना सिर्फ व्यापार करने के लिए जा रहा है, व्यापार के अलावा वो बीमारियां भी ले जा रहा है भाई साथ में, है ना, खाने पीने की चीजें भी ले जा रहा है साथ में, अपनी जो अपने जो आइडियाज हैं, अपने जो विचार है वो भी ले जाता है, है ना। जब एक धर्म जो है, जैसा आप धर्म देखते हो ना, इस्लाम धर्म, क्रिश्चियनिटी आज पूरी दुनिया में है, तो लोग ही तो लेके गए होंगे, लोगों ने ही तो उनका प्रचार किया होगा, तभी तो भाई आज सबको पता है कि भाई इस्लाम भी है, क्रिश्चियनिटी भी है, हिंदुज्म भी है, बौद्ध धर्म, ये सब कैसे हुआ? तो भाई जब एक इंसान एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, वो ना सिर्फ रोग, खाद्य पदार्थ, मतलब हर एक चीज ले जाता है अपने साथ में, ना सिर्फ व्यापार करता है वो, बाकी और भी जो काम होते हैं वो भी करता है, है ना। रेशम मार्ग के बारे में बात करेंगे, है ना, ये रेशम मार्ग क्या था, सिल्क रूट से हम इंग्लिश में बोलते हैं, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो यहाँ पर हम ये जो टॉपिक है विजय, व्यापार और रोग, इसके बारे में हम बात करेंगे, खाद्य यात्रा के बारे में बात करेंगे। जब एक इंसान एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो इससे खाने पीने की चीजें भी जो है एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं, और यहाँ पर रेशम मार्ग के बारे में जो है हम बात करेंगे, है ना। चलिए तो देखो यहाँ पर <clears throat> तो यहाँ पर वही बात बता दिया मैंने, ये जो चीज है आपको ऑलरेडी पता होनी चाहिए। देखो भूमंडलीकरण क्या है भाई, जुड़ी हुई दुनिया, है ना। जब जुड़ी हुई दुनिया है तो यहाँ पर व्यापार भी होगा, विचारों का आदान प्रदान भी होगा भाई। आप अपने जो विचार है भाई सामने वाले को तो बताओगे ना, कोई सामने वाला एक कोई नए विलायती बंदा आया भाई, बाहर से बंदा आया है, तो अपने विचार तो बताएगा ना वो आपको, है ना। लोगों का प्रवास भाई, लोगों का प्रवास मतलब क्या, जब जो लोग हैं एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाते हैं, काम की तलाश में, नौकरी मिलने की तलाश में। आज भी तो जाते हैं भाई, आपने देखा होगा पंजाब हरियाणा से कनाडा चले जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया चले जाते हैं, वहां पे तो उनका कल्चर का पार्ट है, संस्कृत का पार्ट है भाई। उनके खानदान से कोई कनाडा नहीं गया तो खानदानी माना ही नहीं जाता, है ना। जैसे हम बात करें पंजाब की, हरियाणा की, तो लोगों का प्रवास भी होता है भाई। लोग जो है काम की तलाश में जो है, जब उन्हें एक जगह काम नहीं मिल रहा होगा तो एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे नहीं जाएंगे। जैसे आप बिहार की हम बात करें तो बिहार में सबसे ज्यादा होता है, बिहार में इतना बहुत ज्यादा बेरोजगारी बेरोजगारी है। अब वो बिहार वाले कहाँ जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, मुंबई जाते हैं, बैंगलोर जाते हैं, ताकि उन्हें काम मिल जाए।
ठीक है, तो बस वही है, यहाँ पे लोगों की प्रवास की बात हो रही है, लोग जब है एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो ये सब किसका किसका हिस्सा है, भूमंडलीकरण का ही हिस्सा है, है ना। अब सिल्क रूट की बात कर लेते हैं, सिल्क रूट था क्या? तो सिल्क रूट जो था, सिल्क मार्ग की बात कर लो, रूट मतलब मार्ग, रास्ता। तो सिल्क मार्ग जो है यहाँ पर एक ऐसा मार्ग था जो चाइना को यूरोप से और अफ्रीका से जोड़ता था, समझ में आ गया। और सिल्क रूट भी दो तरीके का होता था, एक तो भैया जमीन से होते हुए और दूसरा भाई समुद्र से होते हुए, है ना। तो ये सिल्क रूट की हम बात करें, एक ऐसा मार्ग था जो चाइना से होते हुए अफ्रीका और ये चाइना से होते हुए अफ्रीका जाता था और वहीं से जो है ऐसे किस ये यूरोप को, यूरोप के पूरे हिस्से से जो है ऐसे जोड़ा करता था। अब मेन प्रश्न ये आता है कि इसका नाम जो है सिल्क रूट क्यों हुआ? क्योंकि आप देखोगे जब स्टार्टिंग में क्या था, स्टार्टिंग में जो सिल्क थी, सिल्क रेशम जो थी वो सिर्फ चाइना ही बनाया करता था, चाइना की मोनोपोली थी, एकाधिकार था, सिर्फ चाइना को ही पता था कि सिल्क कैसे बनाई जाती है। और सिल्क बनाने की जो तकनीक है चाइना ने बहुत सालों तक जो है सीक्रेटिव रखी, मतलब छुपाया ऐसे बहुत ज्यादा, है ना। तो इस रास्ते से जो है सिल्क का बहुत ज्यादा व्यापार हुआ करता था। याद रखना, मैं ये नहीं कह रहा सिर्फ सिर्फ सिल्क का ही हुआ करता था, सिल्क का सिल्क का मतलब उनमें से सिल्क जो है सिल्क का बहुत ज्यादा था, क्योंकि सिल्क जो है सिर्फ चाइना में ही मिलती थी और कहीं मिलती नहीं थी। तो इस रास्ते से बहुत ज्यादा सिल्क का जो है यहां पर ट्रेड हुआ करता था, व्यापार हुआ करता था, है ना। तो इस वजह से इसका नाम क्या पड़ गया, सिल्क रूट या फिर रेशम मार्ग। इसे हिंदी में आप बोल सकते हो रेशम मार्ग। अब ये मत समझना कि सिर्फ जो सिर्फ और सिर्फ यहां पर सिल्क का ही ट्रेड होता था, सिल्क के अलावा और भी चीजें जाया करती थी, लेकिन क्योंकि सिल्क सिर्फ किसके पास था, चाइना के पास था, और उस टाइम पर चाइना भी दुनिया की बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से एक था, जैसे भारत था उस टाइम पर। तो सिल्क रूट एक ऐसा रूट था जो चाइना को यूरोप से और अफ्रीका से जोड़ता था, ठीक है। चलिए आगे बात बात कर लेते हैं। यहां पर वही लिखा हुआ है, व्यापार मार्ग चीन को जो है पश्चिमी देशों और अन्य देशों से जोड़ता था। मतलब ये जो एक ऐसा, हाँ, इसका इसमें भारत भी इसका हिस्सा था, मतलब भारत से भी जो सिल्क रूट है वो जाया करता था। मतलब ऐसा था कि चाइना जो है एक ट्रेड सेंटर था उस टाइम पर, एक जो है व्यापार का एक केंद्र हुआ करता था। तो जो चाइना को जो चाइना को पश्चिमी देशों से, अफ्रीकी देशों से, है ना, और भी कई देशों से जोड़ने वाला जो मार्ग है उसको हमने क्या बोल दिया, सिल्क मार्ग जो है बोल दिया। और ये सिल्क मार्ग अभी का नहीं था, ईसा के युग से पहले का था। मतलब ईसा मसीह का जब जन्म भी नहीं हुआ था उससे पहले का जो है ये सिल्क रूट अस्तित्व में था भाई, है ना। और फिर आप देखोगे पंद्रहवीं सदी तक आते आते जो है ये बरकरार रहता है, पंद्रहवीं सदी के बाद जो है इसका अस्तित्व खो जाता है, ठीक है। सिल्क रूट के रास्ते की जो है ईसाई, इस्लाम और बौद्ध धर्म दुनिया के विभिन्न भागों में पहुंचे गए। अब इसी रास्ते से जो आप देखोगे ना, इसी रास्ते सिल्क रूट से, रेशम मार्ग से ही जो अलग अलग धर्म है, लाइक इस्लाम हो गया, ईसाई धर्म हो गया, तो इस रा, इस रास्ते से ही जो है दुनिया के बड़े बड़े जो लोग थे जो धर्म का प्रचार किया करते थे, इस रास्ते से ही उन्होंने क्या किया था, अपने धर्म का प्रचार करना शुरू किया था। तो इसको ही हम क्या बोल देते हैं, इसको ही हम सिल्क रूट बोल देते हैं, है ना। अच्छा, अब बात कर लेते हैं, देखो हुआ क्या, अब यहां पर सिल्क रूट का जो अंत कब हुआ, तो यहां पर जैसा कि लिखा हुआ आप देखोगे पीछे, तो ये पंद्रहवीं सदी तक, है ना, पंद्रहवीं सदी तक तो ठीक था सब कुछ, लेकिन आप देखोगे चौदह सौ तिरपन के बाद क्या हुआ, टर्की का कब्जा हो गया, है ना। थोड़ा सा आप देखो अगर, है ना, थोड़ा सा आप देखो तो देखो यहां पर आप मैप ला नहीं पाया मैं, कोई बात नहीं। देखो ये क्या है, ये है, ये है अफ्रीका, है ना, और यहां पर यह है इंडिया, है ना, और ये क्या है भाई, यहां पर जो है ये मेडिटेरियन सी है, और यहां पर ये रेड सी है, लाल सागर है ना। अब जो ट्रेड हुआ करता था, ये ये पूरा यूरोप है, ये पूरा यूरोप है और ये चाइना है, मान के चलो, है ना, ये पूरा चाइना है और ये इंडिया है। और जो पहले ट्रेड हुआ करता था, पहले होता था यहाँ से, ये जो आप देख रहे हो ना, ये जो मेडिटेरेनियन सी है, यहां से होते हुए, है ना, फिर यहाँ पे एक स्विस कैनाल आती थी, उसके बाद जो यहाँ पर ये लाल सागर रेड सी जो है, यहां से जो यहाँ पर व्यापार हुआ करता था। दिक्कत क्या हुई, चौदह सौ तिरपन में जो टर्की का जो ऑटोमन साम्राज्य है, टर्की का जो है यहाँ पर साम्राज्य हो गया। दिक्कत क्या हुई, जब टर्की का साम्राज्य यहां पे आ गया, दिक्कत ये होती है कि ये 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 जो लोग होते हैं व्यापार नहीं करने देते, है ना। फिर क्या होता है भाई, ये जो सिल्क रूट होता है, सिल्क रूट मैंने बताया ना, एक तो पानी से होते हुए, एक थल से होते हुए, मतलब जमीन से होते हुए। और जब थल की बात करें, थल पे भी इनका कब्जा हो गया टर्कियों का, और समुद्र पे भी जो है इनका कब्जा हो गया। तो हुआ क्या, हुआ ये कि जो पश्चिमी देशों से व्यापार हो रहा था, जो चाइना का पश्चिमी देशों से व्यापार हो रहा था, वो कट हो जाता है। और यहां पर एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होती है कि चौदह सौ अठानवे में, अब भैया जब व्यापार नहीं करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। अरे भैया हम अगर हम अगर अंग्रेजों को पश्चिमी देश, पश्चिमी देश की मतलब क्या है यहां पर, पश्चिमी देश का यहां पर मतलब है यूरोपीय देश। अगर हम अपने मसाले उन्हें ना भेजते तो उनका खाना कैसे पचता, कपड़े ना भेजते नंगे रहते हो तो, है ना। तो हमसे व्यापार करना बहुत जरूरी था, लेकिन बीच में कौन आ गए, टर्की लोग आ गए, कब्जा कर लिया। अब यहां पर व्यापार तो करना था, तो यहां पर आप देखोगे चौदह सौ अट्ठानवे में बहुत बड़ी खोज हो जाती है, भारत के नए रास्ते की खोज, है ना। आप देखोगे नीचे से, है ना, इधर से केप केप गुड होप से होते हुए जाते हैं ये, है ना, और यहाँ पर ये भारत आ जाते हैं और भी जगह जो और दूसरी जो रास्ता होता है वो खोज लेते हैं, है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा बता रहा हूँ जस्ट मैं ऐसे कि आपको थोड़ा नॉलेज के लिए, बाकी यहाँ पर ये ठीक है, ये सारी जो चीजें क्लियर हो गई होंगी। और हाँ, यहाँ पे ये देखना कि जो ये पश्चिमी देश वाले जो लोग होते हैं, वेस्टर्न जो लोग होते हैं, पश्चिमी देश वाले, ये क्या करते थे, ये सोना चांदी हमें दिया करते थे, उसके बदले जो है ये मसाले लेते थे। मतलब सोना चांदी हमें देते थे और उसके बदले, मतलब जो ट्रांजैक्शन होता है ना, जैसे आप कोई चीज खरीदने जाते हो तो आप पैसे देते हो, उसके बदले आपको चीज मिल जाती है। तो ये क्या करते थे, ये लेन देन सोने चांदी में करते थे। जैसे हमसे मसाले ले लिए और हमें क्या दे दिया उसके बदले सोना चांदी। तो हमारी भारत ऐसी सोने की चिड़िया नहीं था, ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं भोजन की यात्रा, है ना। तो भोजन की यात्रा में बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि भैया जब आप एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हो, ना सिर्फ आप अपने विचारों को ले जा रहे हो, व्यापार कर रहे हो, बल्कि आप खाने पीने की चीजें भी साथ में ले जाओगे। और भैया जिस देश में जा रहे हो आप, अगर उन्हें आपका खाना पसंद आ गया, क्योंकि खाना भी एक संस्कृति का हिस्सा होता है, आपके खाना भी आपकी एक संस्कृति का हिस्सा होता है, तो खाना बहुत जरूरी है। तो यहां पर आप देखोगे आ, आ, आलू, टमाटर, मिर्च, सोया, मक्का, पेन चेंज कर लेता हूं, मूंगफली, शकरकंद, ये पूरी दुनिया में जो आम बात है, है ना, हर जगह मिलते हैं। टमाटर, आलू, प्याज, मूंगफली, शकरकंद, ये पूरी दुनिया में। अगर मैं आपसे कहूं कि ये भाई ये पहले इसको कोई जानता ही नहीं था, अमेरिका की जब खोज नहीं हुई थी, शायद चौदह सौ बानवे में हुई थी अमेरिका की खोज। कोलंबस ये सोच के निकले थे कि भैया हम भारत को खोज लेंगे, लेकिन गलती से अमेरिका को खोज लेते हैं। और भारत की खोज किसने की, वास्को डी गामा ने, है ना। तो भैया अपना जहाज लेकर निकलते हैं, स्पेन के नागरिक होते हैं। चौदह सौ बानवे में इन्हें खोज मिल जाए। अब ये जब जाते हैं वहां पर अमेरिका में तो ये चिल्लाने लगते हैं कि भैया इंडिया की मिल गया, इंडिया मिल गया, इंडिया मिल गया, लेकिन वो इंडिया नहीं होता, भारत नहीं होता, वो वो क्या होता है, अमेरिका होता है। तो अमेरिका की ऐसे खोज हो जाती है बाई एक्सीडेंटली, है ना। तो यहाँ पे जब अमेरिका की खोज हो जाती है तो अमेरिका की खोज के बाद जो है यहाँ पे आलू, टमाटर, मिर्च, सोया, मक्का, मूंगफली, शकरकंद, इन सब के बारे में पता चलता है। उससे पहले तो इनके बारे में किसी को पता ही नहीं था। अब सोच के देखो, है ना। तो जब एक इंसान गया वहां पर, उसने नई चीज खोजी। अब जब कोलंबस वापस गया अपने यूरोप में तो ये सारी जो खाने पीने की चीजें होती हैं अपने जहाज में भर के ले जाता है और ऐसे ही यूरोप में पहुंचते हैं और यूरोप से जो है पूरी दुनिया में पहुंच जाते हैं। ठीक है, तो यहां पर क्या हुई भाई, ये बहुत ही परफेक्ट उदाहरण है, बहुत ही अच्छा उदाहरण है खाने पीने की चीजों का। तो यहां पर लिखा हुआ है क्रिस्टोफर कोलंबस ने गलती से जो अमेरिका महाद्वीप की खोज कर ली। गलती से क्यों? क्योंकि वो निकला किसके लिए था? भारत के लिए। मिल कौन गया? अमेरिका। ठीक है, चलिए अब बात हुआ यहां पर। अब आप देखते हो भाई नूडल्स के बारे में सुना होगा, तो नूडल्स भारत के नहीं है भाई, नूडल्स पूरी दुनिया में खाए जाते हैं, है ना, लेकिन ये चीन की देन है, है जो आज पूरी दुनिया में खाया जाता है। स्पैगेटी बोलते हैं इसे, कई जगह जो है दूसरे नाम से जाना जाता है, स्पैगेटी नाम से, है ना। तो यहां पर आप देख सकते हो, तो इटली में से क्या बोला जाता है, लिख लो यहां पर, इटली में से स्पैगेटी बोला जाता है, स्पैगेटी। ठीक है, चलिए आलू ने जो है यहां पर <clears throat> आलू के लोगों का जो है जीवन बदल दिया, आलू ने लोगों का यूरोप में जीवन बदल दिया। ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। आलू आज के टाइम पर भी आलू जो है सब्जियों का राजा कहलाता है, आलू जो है सब्जियों का राजा कहलाया जाता है। और आपको मैं बताऊं कि आलू के बारे में कोई जानता ही नहीं था, भारत में तो कोई जानता ही नहीं था। आज हर घर में डेली आलू बनते हैं, आलू के पराठे, आलू की सब्जी, मटर आलू, टमाटर आलू, हर तरह की सब्जी बनती है। लेकिन आलू के बारे में भाई कहां से पता चला हमें? ये भी अमेरिका से पता चला। अमेरिका में लोग आलू खाते थे। अब भाई जब क्रिस्टोफर कोलंबस यूरोप में आलू लेके गए तो यहाँ पर जो गरीब लोग थे, जो मांस मच्छी को अफोर्ड नहीं कर सकते थे, मांस महंगा आता था, और वहां पे यूरोप में तो कल्चर है भाई मांस ही खाते हैं वो लोग ज्यादातर, वो मांसाहारी होते हैं। लेकिन जैसे ही वहां पे आलू गए तो वहां पे लोगों का जो जीवन स्तर है वो सुधर गया, जो गरीब लोग थे बेसिकली, क्योंकि आलू सस्ता था और आलू से पेट भी बहुत जल्दी भर जाता है, है ना। और लेकिन यहां पर क्या होता है, ये आलू पर इतने निर्भर हो गए कि यहां पर होता क्या है, अठारह सौ चालीस में अठारह सौ चालीस में जो आयरलैंड होता है, यहां पर जो है फसल तबाह हो जाती है, आलू की फसल खराब हो जाती है, कीड़े वगैरह लग जाते हैं। तो भैया ये आलू पर इतने निर्भर हो गए थे कि यहां पर ये भूख के मारे मर जाते हैं, भूखमरी से मर जाते हैं बिना आलू खाए। सोच के देखो, इतने ज्यादा निर्भर हो गए थे, है ना। तो यहां पर देखो अठारह सौ चालीस के दशक में किसी बीमारी से आलू की फसल तबाह हो गई तो तो कई लाख लोग जो है भूखे मर गए। ये आयरलैंड की कहानी है बेसिकली, आयरलैंड में हुआ था ये सब, है ना। तो ये इतने निर्भर हो जाते हैं आलू पे कि भाई पूरी की पूरी इनकी पॉपुलेशन ही खत्म हो जाती है, पूरी जनसंख्या ही जो भूख से मर जाती है, क्योंकि आलू की फसल जो है बर्बाद हो गई थी, है ना। तो ये कुछ कहानियां हैं बेसिकली, कुछ उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर अगले अगले स्लाइड पे चल लेते हैं, बीमारी, व्यापार और फतेह। अच्छा, अब बात कर लेंगे बीमारी की, व्यापार की, फतेह की। फतेह मतलब जीत की बात कर रहे हैं। अच्छा, बीमारी की हम बात करें तो मैंने बताया भाई, जब कोई एक इंसान एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो ना सिर्फ वो व्यापार करने, ना सिर्फ वो खाने पीने की चीजें लेके, ना सिर्फ अपने विचार लेके, बल्कि वो बीमारियां भी साथ में ले जाता है। अब जैसे मान के चलो कोई भी बीमारी मेरे को लग जाए और ऐसी बीमारी वो फैलती है, सांस से फैलती है। जैसे कोविड, कोविड सबसे बढ़िया उदाहरण तो कोविड का है आपका। कोविड कहां से फैला? चाइना से, और आज पूरी दुनिया जो है उससे ग्रसित हो चुकी थी, है ना। अभी भी कई सारे केसेस आ जाते हैं, लेकिन फैला कहां से था? चाइना से फैला था। तो भैया अगर बीमारी की हम बात करें तो भैया एक इंसान जब एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो भैया बीमारियां भी तो ले जा रहा है अपने साथ में, है ना। तो यहां पर यूरोप के नाविकों ने जो है एशिया और अमेरिका के देशों के लिए जो है समुद्री मार्ग की खोज की। अच्छा, अभी हमने कहानी पढ़ी थी, थोड़ा सा कहानी को जोड़ते हुए चलना वरना थोड़ा चला जाएगा ऊपर से चैप्टर है, है ना। अभी मैंने अमेरिका की बात करी, अमेरिका की खोज कर ली किसने भाई? कोलंबस ने। और जब अमेरिका की खोज कर ली तो यहां पर इन्होंने अलग अलग हथकंडे अपनाना शुरू कर दिए, क्योंकि अमेरिका जो था वो संसाधनों से भरा हुआ एक देश था। इन्हें क्या करना था भाई? यूरोपी यूरोपी जो लोग हैं भैया, इन्होंने तो सबको तंग करके रखा था। हमारे भारत पे भी तो कब्जा किया था इन्होंने, हमें भी गुलाम बनाया था इन्होंने, ठीक है ना। तो यहां पर हम बात करें तो यूरोप की फतेह कैसे हुई, यूरोप ने अमेरिका पर फतेह कैसे की, अमेरिका पर कब्जा कैसे किया, जैसे हमारे देश में कैसे किया था। हमारे देश में तो राजाओं को आपस में लड़वा दिया था, हम तो बहुत ज्यादा बेवकूफ थे इसलिए आपस में लड़ भी गए और इन्होंने रूल किया हम पे, उन्होंने राज किया हम पर। लेकिन अमेरिका में थोड़ा केस डिफरेंट था। अमेरिका में इन्होंने कोई युद्ध वुद्ध नहीं लड़ा। इन्होंने क्या किया भाई, एक चे, चेचक बीमारी होती है, छोटी चेचक, छोटी चेचक नाम की बीमारी होती है, है ना। अब क्योंकि जो यूरोपीय लोग थे उनके अंदर जो है इस रोग से लड़ने के लिए क्षमता थी, इम्यूनिटी डेवलप हो गई थी। आपने सुना होगा ये जो वर्ड है इम्यूनिटी, कि आपको एक बार कोविड हो जाए दोबारा नहीं होगा। क्यों नहीं होता? क्योंकि उस रोग से लड़ने के लिए जो है हमारा हमारी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है बढ़ जाती है, है ना। लेकिन यहां पर जो बेचारे अमेरिका थे, अमेरिका जो था वो पूरी दुनिया से जो अलग थलग था, अमेरिका के बारे में तो कोई जानता भी नहीं था। तो यहाँ के लोग के अंदर जो है इस बीमारी से लड़ने की जो है क्षमता नहीं थी। तो ये क्या करते हैं भाई, ये जाके जो है ये बीमारी फैला देते हैं। और जैसे ही बीमारी फैला देते हैं तो आप देखोगे अमेरिका के जो मूल निवासी होते हैं पचास से साठ परसेंट जो है खत्म हो जाते हैं, मर जाते हैं इस बीमारी से। तो ये यहां पर बहुत गलत हुआ, है ना। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने बिना युद्ध किए जो है यहां पर फतेह कर ली। कहां पर? अमेरिका की, है ना। तो यहां पर बीमारी और फतेह और व्यापार से समझ में आ गया होगा आपको, है ना। तो देखो यहां पर वही लिखा हुआ है, यूरोप में जो है कई समस्याएं थी, जैसे कि गरीबी, बीमारी और धार्मिक टकराव। चीन के बाहरी संपर्क पर अंकुश लगाना जो है शुरू किया और दुनिया के बाकी हिस्सों से जो है अलग थलग हो गया। विश्व के व्यापार का जो है केंद्र यूरोप की तरफ हो गया। अब यहां पर सुनो, बहुत ही मजेदार कहानी, बहुत ही मजेदार कहानी है। अब देखो यूरोप की उस टाइम पर हम बात करें, कब की बात कर रहा हूं मैं, पंद्रहवीं शताब्दी की बात करूं। पंद्रहवीं शताब्दी से इनके अच्छे दिन शुरू हुए थे। उससे पहले तो भैया यूरोप पिछड़ा हुआ था। अमीर कौन था भाई? भारत, चाइना, है ना। अब देखो यहां पर क्या हुआ, यूरोप जो है ना बहुत दिमाग से खेलेगा। होता है ना कि गर्लफ्रेंड होती है, गर्लफ्रेंड को धोखा, ए, एक एक बंदा उसकी चार चार गर्लफ्रेंड्स है, है ना, सबको धोखा दे रहा होता है। तो यहाँ पर जो एक वो बंदा है ना, वो कौन है? यूरोप है। और धोखा किसको दे रहा है, चीट किसको कर रहा है? अमेरिका को चीट कर रहा है, भारत को चीट कर रहा है, चाइना को चीट कर रहा है, और और भी कई सारे, भाई पूरी दुनिया में किया भाई। ऑस्ट्रेलिया पर कब्जा कर ले तो ऑस्ट्रेलिया को चीट कर रहा है। लेकिन यहाँ पर चाइना जो होते हैं, चाइना नाम की जो गर्लफ्रेंड होती है ना, वो समझ जाती है।
कि भाई ये तो हमें ये खेला हुआ लड़का लग रहा है, ये तो ये तो प्ले बॉय टाइप का लग रहा है ये तो, है ना, तो ये तो धोखा देगा मेरे को। तो चाइना क्या करता है, चाइना जो है बाकी की दुनिया से जो है अलग थलग हो जाता है। मतलब चाइना जो है बाहर की दुनिया से, पश्चिमी देशों से जो है अपने संपर्क तोड़ देता है कि हमें भैया कोई ट्रेड नहीं करना, तुम्हारी असली जो मंशा है वो है हम पे कब्जा करने की, तुमने जो अमेरिका में किया वही हम पे करोगे तुम, है ना, तुमने जो अमेरिका में किया भारत में किया वही हम पे करोगे। तो यहाँ पर चाइना जो होता है, चाइना क्या करता है, चाइना जो है अपनी बाहरी की दुनिया से जो है रिश्ते नाते तोड़ देता है कि भैया हम पे पर्याप्त संसाधन है, अपनी जरूरतों को पूरा कर सकते हैं, हमें जो है किसी की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर चीन जो है दफा हो गया। अब क्या हुआ भाई, क्योंकि चीन एक मुख्य केंद्र हुआ करता था व्यापार का, अब वो जो केंद्र है कहां शिफ्ट हो जाएगा, वो केंद्र जो है वो यूरोप की तरफ जो है शिफ्ट हो जाएगा। और आप देखोगे अमेरिका की खोज हो जाएगी, अमेरिका में संसाधन भरे पड़े होंगे, है ना, और अमेरिका को चूसना शुरू कर देंगे। बाद में अमेरिका से ही जो चीजें होंगी वो यूरोप में आने लगेंगी। और यूरोप की बात करूं, यूरोप बहुत पिछड़ा हुआ था उस टाइम पर, यूरोप में काफी सारी समस्याएं थी, अंधविश्वास फैला हुआ था, धर्म के नाम पर लोगों को मारा जा रहा था, बीमारियां बहुत थी, तो वहां की जनता बहुत परेशान थी। एक ऊपर से जो है इनकी जनसंख्या बढ़ भी रही थी। तो आप देखोगे यहां पर कई सारे जो यूरोप है, कई करोड़ों लोग जो हैं वो यूरोप से अमेरिका चले जाएंगे, ऑस्ट्रेलिया चले जाएंगे बसने के लिए, काम की तलाश में। बेरोजगारी बहुत ज्यादा थी यहां पर। तो ये सारी जो चीजें आप देख रहे हो, मतलब यहां पर आप देख रहे हो ना कि दुनिया जो है कैसे शेप ले रही है, कैसे अपना आकार बना रही है। ये मैं कहानी बता रहा हूं कि आज की जो दुनिया देखते हो उसकी पहले की कहानी क्या है। तो I hope आपको सारी जो चीजें हैं वो क्लियर समझ में आ रही होंगी, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात कर लेते हैं, देखो यहाँ पर उन्नीसवीं सदी में जो है दुनिया तेजी से बदल रही थी। उन्नीसवीं सदी की बात कर रहे हैं, उन्नीसवीं सदी में जो है दुनिया जो है तेजी से बदल रही थी। इस अवधि में सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और तकनीकी के क्षेत्र में जो है बड़े जटिल जो है बदलाव हुए। उन बदलावों की वजह से जो है विभिन्न देशों के रिश्तों के समीकरण में अभूतपूर्ण बदलाव हुए। तो यहां पर किसकी बात हो रही है भाई, यहां पर बात हो रही है उन्नीसवीं सदी की। तो उन्नीसवीं सदी की हम बात करें तो यहां पर दुनिया जो है तेजी से बदल रही थी। और इस तेजी से बदलने का कारण क्या था भाई, सबसे सबसे बड़ा कारण अगर मैं बोलूं तो वो था प्रौद्योगिकी, तकनीक। यहां पर जो यूरोप था इसमें पुनर्जागरण हो रहा था। पुनर्जागरण मतलब पता है ना, रेनेसांस बोलते हैं इंग्लिश में। तो यहाँ पर यूरोप में आप देखोगे बड़ी बड़ी खोजें हो रही थी, बड़े बड़े साइंटिस्ट जो थे, पहले अंधविश्वास बहुत भरा हुआ था, अंधविश्वास मतलब धर्म के नाम पर, लेकिन अब जो लोग जो है यहाँ पर यहाँ पर वैज्ञानिक रूप से बातें कर रहे थे। मतलब वैज्ञानिक मतलब आप देखोगे स्टीम इंजन का आविष्कार हो जाएगा, है ना, फ्रिज का आविष्कार हो जाएगा, न्यूटन आ जाएंगे भैया, है ना, ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण बल। तो यहाँ पर लोग जो है विज्ञान के पीछे भाग रहे थे। तो ये जो उन्नीसवीं सदी बोली जाती है ना, ये यूरोप की बोली जाती है। यूरोप का एक स्वर्ण एक इरा बोला जाता है, स्वर्ण पीरियड होता है, गोल्डन एरा बोलते हैं, मतलब एक जो बहुत अच्छा, मतलब अच्छे दिन आ गए, है ना, अच्छे दिन आएंगे। तो यहां पर यूरोप जो था इसके अच्छे दिन आ गए थे उन्नीसवीं सदी में। तो आप देखोगे यहां पर अलग अलग बदलाव जो है यहां पर होंगे, और सबसे जो मेन बदलाव होगा वो है तकनीकी रूप से। तकनीकी रूप से जो है ये यहां पर यूरोप जो है बहुत ज्यादा शक्तिशाली हो जाएगा। और आप देखोगे सामाजिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर, आर्थिक तौर पर और तकनीकी रूप में जो यहां पर बड़े बड़े बदलाव होंगे। और ये जो बदलाव होंगे इनसे जो है बाकी के जो देश हैं इनके समीकरण में जो है बहुत ज्यादा क्या देखने को मिलेंगे आपको, इनके समीकरण में जो है बहुत ज्यादा बदलाव देखने को मिलेंगे, है ना। तो I hope आपको इतनी जो चीजें वो क्लियर हो गई होंगी, है ना। अब बात कर लेते हैं आगे।
आगे बात कर लेते हैं। तो देखो अर्थशास्त्री मानते हैं कि आर्थिक आदान प्रदान जो है तीन प्रकार के होते हैं, है ना। अर्थशास्त्रियों की माने कैसे कैसे होते हैं भाई प्रकार, तो यहाँ पर देखो व्यापार का आदान प्रदान हो गया, है ना, श्रम का आदान प्रदान हो गया और पूंजी का आदान प्रदान। मतलब यहाँ पर बात हो रही है, यहाँ पर बड़े बड़े जो अर्थशास्त्री हैं, अर्थशास्त्री कौन होते हैं, जो अर्थ यहाँ पर जो हमारे जो पूरी अर्थव्यवस्था है उसकी उसका अध्ययन करते हैं, उसको हम क्या बोल देते हैं, उसे हम अर्थशास्त्री बोल देते हैं, इकोनॉमिक्स जिसे इंग्लिश में बोलते हैं, है ना, जो अर्थव्यवस्था की अर्थव्यवस्था को अध्ययन करता है बेसिकली। तो अर्थव्यवस्था अर्थशास्त्रियों ने क्या बोला कि भाई कोई भी आर्थिक आदान प्रदान हो रहा है देश का, आर्थिक मतलब पैसे से संबंधित जो भी आदान प्रदान होता है वो तीन तरीके से होता है। पहला व्यापार का आदान प्रदान, यानी कि आप किसी देश से दूसरे देश से जो है व्यापार कर रहे हो। दूसरा तरीका क्या हुआ, श्रम का आदान प्रदान, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जो लोग हैं वो काम की तलाश में जाते हैं। और तीसरा हो गया पूंजी का आदान प्रदान। अरे भैया काम की तलाश में जा रहे हैं जो लोग व्यापार करने जा रहे हैं वो खाली हाथ थोड़ा ना जाएंगे, वो खाली हाथ थोड़ा ना जाएंगे भाई, वो कैसे जाएंगे, वो भैया वो पूंजी लेके जाएंगे अपने साथ में। पूंजी मतलब पैसा लेके जाएंगे। पूंजी का मतलब क्या है यहाँ पर, जो आप जो व्यापार कर रहे हो तो उस व्यापार में पैसा तो लगाओगे, तो वो पैसा क्या हुआ आपकी, वो पैसा जो है आपकी पूंजी हुआ। तो अगर किसी भी जगह पर जो है आप आर्थिक आदान प्रदान हो रहा है तो वो तीन तरीके से होता है, या तो व्यापार कर रहे हो आप, या तो श्रम का आदान प्रदान हो रहा है, यानी कि आप लोग जो है नौकरियों की तलाश में जा रहे हैं, और तीसरा क्या हो गया, पूंजी का आदान प्रदान, है ना। और यहाँ पे एक चीज और होगी, पहले लोग एक जगह से दूसरी जगह क्यों भागते थे, युद्ध भी हो जाया करते थे भाई, अपनी जान बचा के जो है लोग भागा करते थे, है ना। जो जैसे पारसी वगैरह आप देखोगे, जो बहुत ही ज्यादा आप बोलो अल्पसंख्यक लोग हैं हमारे भारत में, तो ये भी भाग के आए हैं बेसिकली। तो यहाँ पर जब युद्ध वगैरह ज्यादा होते थे, अपनी जान बचा के भी लोग जो है एक जगह से दूसरी जगह पर जो है उस टाइम पर भागा करते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं वैश्विक अर्थव्यवस्था का निर्माण। अब ये जो वैश्विक अर्थव्यवस्था है इसका निर्माण कैसे हुआ, है ना, जो आज के टाइम पर आप देख रहे हो उसकी शुरुआत कैसे हुई, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पर अठारहवीं सदी में जो है यूरोप की जनसंख्या में भारी वृद्धि हुई, है ना, और यहाँ पर भोजन की जो है मांग तेजी से बढ़ गई। अरे भैया एक बात बताओ, जब जनसंख्या बढ़ती है तभी हम बोलते हैं ना कि जनसंख्या बढ़ना अच्छी बात नहीं होती। जब जनसंख्या बढ़ती है तो आपके जो संसाधन होते हैं उसमें भी कमी आ जाती है, आपको संसाधन की पूर्ति ज्यादा करनी पड़ेगी। तो यूरोप में वही हुआ, यूरोप की जनसंख्या अभी तक कम थी, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, इनकी जनसंख्या बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ रही थी। और जब जनसंख्या बढ़ेगी तो ऑब्वियस सी बात है खाने पीने की जो डिमांड है, खाने पीने की जो मांग है वो भी बढ़ जाएगी, है ना। और इनकी जो सरकार थी, सरकार को जो है जमींदारों के दबाव के कारण जो है मक्के के आयात पर जो है नियंत्रण लगाना पड़ा। इसके लिए जो है फलस्वरूप जो है ब्रिटेन में भोजन की कमी हो गई। अब सुनो यहाँ पर हुआ क्या, बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज है। इनकी सरकार ने क्या किया, ये ब्रिटेन की बात हो रही है, याद रखना, ये किसकी बात हो रही है, कंफ्यूज मत होना, ब्रिटेन की। ब्रिटेन कहां पर है, ब्रिटेन भी यूरोप में एक देश है जिसने हम पे रूल किया, इसी ब्रिटेन ने तो हमें गुलाम बनाया था। तो ब्रिटेन में हुआ क्या कि ब्रिटेन के जो जमींदार थे इन्होंने अपनी सरकार पर दबाव डाला कि भैया बाहर से जो भी अनाज वगैरह आ रहा है उस पर तुम बैन लगा दो। सरकार ने बोला क्यों, कि हमें है तो हम खिलाएंगे अपने लोगों को, बैन लगा दो, हमें दिक्कत हो रही है, हमें नुकसान हो रहा है, क्योंकि बाहर से जो मक्का आती थी वो सस्ती भी थी, वो क्वालिटी अच्छी थी। तो ये सरकार दबाव में आ गई भाई जमींदारों की, और सरकार ने जो है जो इंपोर्टेड था, यानी कि जो यहाँ पर आयात हो रही थी यहाँ पे, है ना, जो यहाँ पर मक्के का आयात हो रहा था, आयात का मतलब क्या होता है, बाहर से कोई चीज आ रही हो, तो इंपोर्टेड मक्के पे जो है बैन लगा दिया कि ठीक है भैया तुम खिलाओ हमारी जनता को। अब इन जमींदारों ने हाँ तो बोल दिया, लेकिन ये खिला ही नहीं पाए। एक तो उनकी मक्का की क्वालिटी बहुत गंदी थी, ऊपर से मक्का महंगी भी थी, ऊपर से पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो अपनी ही जनता की जो है डिमांड पूरी नहीं कर पाए, है ना। और जैसे ही यहां पर क्या हुआ, जैसे ही यहां पर जो आयात था इस पर बैन लगाया इनकी सरकार ने, वैसे क्या हुआ, ब्रिटेन में जो भोजन की कीमतें थी ना वो बढ़ गई। अब सोचना, कीमतें बढ़ गई, एक तो अनाज गंदी क्वालिटी का है, ऊपर से तुमने कीमतें भी बढ़ा दी। कीमतें क्यों बढ़ गई? क्योंकि डिमांड बहुत ज्यादा है, सप्लाई बहुत कम है। अभी तक क्या था, अभी तक तो बाहर से आ रहा है सस्ता, लेकिन इनकी जमींदारों ने क्या बोला, इनकी जमींदारों ने बोला कि भैया बाहर से क्यों मंगा रहे हो, सरकार से बोला बैन करो इसे, हम बेचेंगे अपनी जनता को। लेकिन ये क्या कर रहे हैं, इन्होंने जो है इतनी सप्लाई कर ही नहीं पाई, क्योंकि अगर ब्रिटेन की जमीन की हम बात करें ये उपजाऊ नहीं है, ये कौन ज्यादा प्रोड्यूस कर ही नहीं सकती, ये अनाज ज्यादा प्रोड्यूस नहीं कर सकती, तो इन्हें बाहर से ही मंगाना पड़ता था। अब क्या हुआ, अब इन्होंने बैन लगा दिया। तो यहाँ पर बाद में क्या हुआ, बाद में जो बड़े बड़े उद्योगपति थे और वहां के जो शहरी लोग थे, इन्होंने फिर से सरकार पर दबाव डाला कि भाई क्या कर रहे हो, ये क्या कर रहे हो, ये तो हमें खिला ही नहीं पा रहे, इससे अच्छा तो बाहर से जो खाना आ रहा था वही था, वो बढ़िया क्वालिटी का था। तो फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है जो कॉर्न लॉ लगाया था, है ना, उसको जो है समाप्त कर दिया। तो ये कहानी है बेसिकली। और यहां पर आप देखोगे जब कॉर्न लॉ समाप्त हो जाएगा तो यहां पे बड़े बड़े बदलाव आने शुरू होंगे, है ना। अब यहां पर कॉर्न लॉ जब हटा, कॉर्न लॉ जो था, कॉर्न एक्ट जो पास किया था, जब वो हट गया, सरकार ने हटा दिया कि ठीक है अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फिर से जो है आप हमारे देश में अनाज बेच सकते हो, आयात कर सकते हो। अब क्या हुआ, इससे क्या क्या बदलाव आए, तो बाहर से सस्ता अनाज आता था, और बाहर से आता कहां से था, तो भारत से, अमेरिका से, ऑस्ट्रेलिया से, तो यहां से अनाज आया करता था। और यहां पर बहुत उपजाऊ जमीन थी, उत्पादन भी ज्यादा होता था, तो यहां से बहुत सस्ता अनाज यूरोप में, ब्रिटेन में आता था, है ना। तो बाहर से सस्ता अनाज जो है ब्रिटेन में आयात होने लगा, ठीक है। अनाज के खेतों से जो है बंदरगाह तक सही समय तक पहुंच, पहुंचाना भी जरूरी हो गया। इसके लिए जो है रेलवे की लाइन लाइनों का जो है निर्माण किया गया। अब यहाँ पे सुनो, अब अनाज को जो है, अनाज तो खेत में होता है और वो खेत से बंदरगाह जाएगा, बंदरगाह मतलब जहां पर बड़े बड़े जहाज वगैरह आते हैं, और वहां से लद के कहां जाएगा, यूरोप जाएगा। तो उसके लिए किसकी जरूरत पड़ेगी, उसके लिए भाई ट्रेन की जरूरत पड़ेगी। और मैंने बोला तकनीकी विकास हो रहा है भाई, ट्रेन की जो है यहाँ पर जरूरत पड़ेगी। तो बड़ी बड़ी जो है यहाँ पर रेलवे लाइनें बिछाई गई, जो जिन्हें खेतों से बंदरगाह तक जोड़ा गया, उनमें जो है अनाज लद के जाएगा। किसानों ने जो है खेती की जमीन का एक बड़ा हिस्सा खाली छोड़ दिया। कहां की बात हो रही है, ब्रिटेन की बात हो रही है। अरे एक बात बताओ, और वहां के जो जमींदार हैं अब बेचारे वो क्या करें, इनका अनाज तो कोई खरीद खरीद रहा नहीं है, तो इन्होंने क्या किया भाई, अब वो खेती किसी काम की है नहीं, है ना। तो यहां पर ब्रिटेन में जो बड़े बड़े किसान थे, इन्होंने अपनी बहुत बड़ी जमीन का हिस्सा जो है खाली छोड़ दिया। लोग जो है भारी संख्या में बेरोजगार हो गए। ये बेरोजगार कौन लोग थे, जो किसान थे, हैं? ब्रिटेन के बहुत बड़े बड़े जो किसान थे बेरोजगार हो गए। क्यों हो गए? क्योंकि इनके इनका माल तो कोई ले ही नहीं रहा है भाई, क्योंकि इनका माल बहुत महंगा है और गंदी क्वालिटी का है। तो इन्होंने अपनी बहुत बड़े खेत का हिस्सा जो है खाली छोड़ दिया, है ना। जब खाली छोड़ दिया तो ये बेरोजगार हो गए। जब बेरोजगार हो गए तो ये कहां भागे, तो इस शहरों की तरफ भागे नौकरी की तलाश में, है ना। तो भारी संख्या में जो लोग जो है शहरों की तरफ जो है पलायन करने लगे। ये वही लोग थे जो खेती करते थे बेचारे, लेकिन खेती से बात बन नहीं पाई इनकी, है ना। दाम गिरने से जो है ब्रिटेन में खाने पीने की जो है चीजों की मांग बढ़ गई। अब क्या हुआ भाई, बाहर से जब मक्का आ रहा है, बाहर से जब अनाज आ रहा है वो सस्ता है, तो यहां पर क्या हुआ भाई, यहां पर जो खाने पीने की चीजों की जो मांग है वो बढ़ गई, पॉपुलेशन भी बढ़ रही थी, है ना।
अब यहाँ पे औद्योगिकरण आमदनी भी बढ़ने लगी, अतिरिक्त भोजन जो है आयात करने की जरूरत पड़ी। अब यहाँ पे हुआ क्या, अब यहाँ पे होगा ये कि जो भोजन है, जैसा डिमांड बढ़ रही है भाई, है ना, सस्ता अनाज आ रहा है, अब यहाँ पे भोजन की जब डिमांड बढ़ रही है तो यहाँ पर होगा क्या, खाने की ज्यादा जरूरत पड़ेगी। अब जब खाने की ज्यादा जरूरत पड़ेगी तो इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में बड़े बड़े जगह जो है, बड़ी बड़ी जो खेत है उन्हें खाली करवाया गया, बड़े बड़े खेत खाली करवाया गया, वहां पर जो है इन्होंने अनाज उगाना शुरू किए। और फिर उन्होंने क्या किया भाई, अब अमेरिका में और ऑस्ट्रेलिया वगैरह में यहां पे आप देखोगे मजदूरों की किल्लत हो जाएगी। और जब मजदूरों की किल्लत है अमेरिका में तो यहां पर यूरोप, जहां पर भर भर की बेरोजगारी थी, यहाँ पे किसान तो बेचारे छोड़ गए थे, किसानों ने तो अपनी किसान खेती करना छोड़ ही दी थी यूरोप में, और स्पेशली बात करूं ब्रिटेन की मैं, तो ये क्या करेंगे, ये कहां जाएंगे भाई, ये भक्के जाएंगे अमेरिका। चलो भाई अमेरिका चलते हैं। तो आज के टाइम पर जो आप अमेरिका में लोग देखते हो ना, वो सारे यूरोप के भरे हुए हैं, कहीं और के नहीं है, वो यूरोप के ही भरे हुए हैं, ठीक है। चलिए, तो कौन लो हटने के प्रभाव, कौन लो हटने के क्या क्या प्रभाव थे उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में जो मजदूरों की किल्लत हो गई। अब भाई ऑब्वियस सी बात है, अमेरिका तो भाई नया नया था, अमेरिका तो पूरा खाली पड़ा हुआ था, ऑस्ट्रेलिया भी पूरा खाली पड़ा हुआ था, है ना। ऑस्ट्रेलिया तो अपने आप में बहुत बड़ा महाद्वीप था, और ये जो यूरोपीय लोग थे इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में भी ऐसा किया जैसा इन्होंने अमेरिका में किया। ऑस्ट्रेलिया में वहां की जो जो वहां के नागरिक थे उन्हें भी खत्म कर दिया। अब ऑस्ट्रेलिया बहुत बड़ा है, अमेरिका बहुत बड़ा है, यहाँ पर बड़ी बड़ी जमीनें जो खाली करवाई गई। अब भाई जमीन पे काम करने के लोग तो होने चाहिए। अब अमेरिका में मजदूरों की किल्लत थी, और मजदूर कहां से आएंगे, तो जहां पर मजदूर बहुत ज्यादा है, ज्यादा कहां पर है, यूरोप में। तो यूरोप में जो लोग बेरोजगार हो गए थे, है ना, वो कहां जाते हैं काम की तलाश में, वो अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया निकल जाते हैं। और यही मजदूर जो लोग थे वो वहां बस जाते हैं जाके, उन्हें बढ़िया लगता है वहां पर, और एक बढ़िया एकदम वहां पर माहौल बन जाता है, ठीक है ना। तो अमेरिका भी बन रहा है यहाँ पर, अमेरिका ऐसे ही नहीं बना अमेरिका, ठीक है, बहुत बड़ी कहानी है। तो उन्नीसवीं सदी में जो है लगभग पांच करोड़ लोग, सोच के देखो उन्नीसवीं सदी की हम बात करें, लगभग जो पांच करोड़ लोग जो है वो यूरोप से अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में जाके बस जाते हैं। तो आज के टाइम पर जो आप देखते हो ना अमेरिका में लोग, ये सारे कहाँ के हैं, यूरोपियंस हैं। अठारह सौ नब्बे का दशक आते आते जो है कृषि क्षेत्र में एक बड़ा वैश्विक अर्थव्यवस्था का जो है निर्माण हुआ, है ना। तो यहाँ पर कृषि की बात हो रही है, तो कृषि के क्षेत्र में अठारह सौ नब्बे आते आते आप देखोगे, मतलब उन्नीसवीं शताब्दी की बात हो रही है, ये एक बड़ा वैश्विक अर्थव्यवस्था का निर्माण होता है कृषि के क्षेत्र में, पूरी दुनिया जो है आपस में जुड़ जाती है, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर तकनीक की भूमिका, क्या तकनीक की क्या भूमिका रही। तो मैंने बोला तकनीक का ही सारा खेल था, है ना भाई, रेलवे लाइनें बिछाई गई तो तकनीक का ही खेल था ये। तो आप देखोगे उन्नीसवीं शताब्दी में महत्वपूर्ण तकनीकी आविष्कारों को जो है की लाइन लग गई भाई, टेलीग्राफ, रेलवे, स्टीमशिप, है ना, ये सब जो है इनका आविष्कार हो गया। और यहाँ का सबसे अच्छा उदाहरण बताया गया है किसका, प्रशीतित जहाजों का। प्रशीतित जहाज मतलब जिसमें फ्रिज लगा होता है, इन जिन इन जहाजों में फ्रिज लगा होता था, है ना, कि आविष्कार के बाद जानवरों को मार, आ, मार डाल आ, डाला गया और फिर जमे हुए मांस के जो रूप में उन्हें ले जाया गया। अब सुनो यहाँ पर थोड़ा सा सुनो, यहाँ पर हुआ क्या, कहानी क्या है, देखो थोड़ा सा सुनो, ये थोड़ा छुप गया है, हाँ अब ठीक है, चलो अब देखो यहाँ पर देखो, है ना, अब देखो यहाँ पर क्या हुआ। अब होता यह था कि देखो पहले जानवर जो है अमेरिका से सप्लाई किए जाते थे, वो जिंदा जानवर कहाँ आते थे, जिंदा जानवर जो है यूरोप में आया करते थे। लेकिन जिंदा जानवर जब आते थे उन पर टैक्स लगता था, जिंदा जानवरों पर टैक्स लगता था, कर लगता था बहुत ज्यादा, है ना। तो यूरोप में जो गरीब लोग थे वो मीट मांस को जो है अफोर्ड नहीं कर सकते थे क्योंकि बहुत महंगे हो गए थे, उन पर टैक्स बहुत ज्यादा लगता था। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा तकनीकी बदलाव हुआ। क्या हुआ कि यहाँ पर जो है प्रशीतित जहाज थे वो आ गए। प्रशीतित जहाज मतलब जिनमें फ्रिज थी, है ना, जिसमें बड़े बड़े फ्रिज लगी हुई थी, फ्रिज का आविष्कार हो गया भाई। अब यहाँ पर क्या हुआ, अब जानवर जो है ये कटके आने लगे। इन्हें स्लॉटर किया जाता था पहले अमेरिका में, अमेरिका से कटके आते थे तो उन पर टैक्स नहीं लगता था, और जब उन पर टैक्स नहीं लगता था तो यहाँ पर यूरोप में क्या हुआ, यूरोप में जो गरीब लोग थे वो भी मांस खा सकते थे, है ना। तो ये एक बहुत बड़ा बदलाव, मतलब एक उदाहरण है बेसिकली। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो कि अगर कोई क्वेश्चन आ जाए कि तकनीकी भूमिका क्या है तो उसमें उदाहरण के तौर पर यह उदाहरण लिख सकते हो, ठीक है। चलिए, तो I hope आपको इतनी जो चीजें वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी। अब बात कर लेते हैं रिंडरपेस्ट के बारे में। अच्छा, रिंडरपेस्ट की हम बात करें तो ये कहानी थोड़ी अलग है, है ना। अभी हमने जो है अफ्रीका की बात नहीं की थी, तो अभी जब मैंने बात की आपको गर्लफ्रेंड के बारे में, तो यूरोप की बहुत सारी गर्लफ्रेंड थी। यूरोप की कौन सी गर्लफ्रेंड थी, तो यूरोप की एक गर्लफ्रेंड थी कौन, अमेरिका, अमेरिका का कब्जा कर लिया। एक गर्लफ्रेंड भारत भी थी, चाइना थी, चाइना ने ब्रेकअप कर लिया, है ना। और एक और बची हुई थी जिसको बर्बाद करके छोड़ा यूरोप ने, वो था अफ्रीका, है ना। अफ्रीका में भैया ये लोग पहुंच जाते हैं भाई, और अफ्रीका भी बहुत ज्यादा समृद्ध जो है एक पूरा कॉन्टिनेंट हुआ करता था, मतलब खनिजों से भरा हुआ था अफ्रीका। अफ्रीका की अगर मैं बात करूं, यहां पर यूरोप ये लोग कैसे पहुंचे, यहां पर भी इसे भी नहीं छोड़ा इन्होंने, यूरोपियनों यूरोपियों ने इन्हों इन्हें भी नहीं छोड़ा। यहां पर क्या हुआ भाई, यहां पर जो है इन्होंने बीमारी फैला दी जिसको बोलते हैं रिंडरपेस्ट, है ना। और ये जो बीमारी थी मवेशियों में फैलाई जाती थी, मवेशी जो पालतू जानवर होते हैं जैसे भैंस गाय जो दूध देते हैं बेसिकली, उनमें फैलाई गई। और आप देखोगे नब्बे परसेंट जो नब्बे परसेंट जो यहाँ पर अफ्रीकी अफ्रीकी जो जानवर होते हैं, मवेशी होते हैं, वो मर जाते हैं, है ना। तो देखो यह वास्तव में एक संक्रमित मवेशी द्वारा ले जाया गया था जिसे जो है ब्रिटिश एशिया और आ, से जो है आयात किया गया था। तो ब्रिटिश एशिया जो है ना वहां से जो है ये लाया गया था, है ना। और ये बेसिकली जो जो सोल्जर्स थे जो युद्ध करने के लिए आए थे बेसिकली यहाँ पर, तो उनके लिए जो है उनके उनके आ, होता है ना एक भरण पोषण के लिए जो है ये जानवर लाए गए थे। लेकिन इनमें से बहुत सारे जो जानवर थे वो संक्रमित थे इस बीमारी से, और ये बीमारी जो है फैलती थी बहुत बुरी तरह से, तो पूरे यूरोप जो पूरे अफ्रीका है उसके जानवरों में फैल जाती है बीमारी, और उससे जो है ये बीमार पड़ जाते हैं बेसिकली, है ना। तो ये था रिंडरपेस्ट। तो रिंडरपेस्ट घातक और तेजी से फैलने वाला जो है मवेशी प्लेग था, जिसे जो है अठारह सौ अस्सी के दशक में अफ्रीका को बुरी तरह से जो है प्रभावित किया, है ना। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो लोग थे वो मवेशियों पर बहुत ज्यादा डिपेंडेंट थे, ये काम नहीं करते थे, मवेशियों से दूध वगैरह निकाल के उसका सामान बेचा करते थे और अपनी डे टू डे लाइफ चलाया करते थे। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये बीमारी फैला दी, और बीमारी से आप देखोगे नब्बे परसेंट मवेशी जो है मर जाते हैं, और इसलिए क्या होता है, इसलिए अफ्रीका भी जो है इन यूरोपियन का गुलाम बन जाता है, है ना। तो बर्लिन में एक मीटिंग होती है भाई, बर्लिन में मीटिंग होती है जिसमें बहुत सारी यूरोपीय शक्तियां जो होती हैं क्या करती हैं भाई, ये अफ्रीका को आपस में बांट लेती हैं। तो आप अफ्रीका का जब मैप देखोगे तो वहां पे आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा, कुछ बटा हुआ ऐसा करके, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन ऐसे करके, है ना। आप देखना ध्यान से। तो ऐसा क्यों है, क्योंकि अफ्रीका जो यूरोप की शक्तियां थी इन्होंने आपस में मिलकर जो है पूरे अफ्रीका को जो है आपस में बांट लिया था। तो ये कहानी है उसकी।
ठीक है, तो थोड़ी अगर हम भारत की बात करें, भारत से जो है अनुबंधित श्रमिकों का प्रवास। अनुबंधित श्रमिक क्या होते हैं भाई? जो बंधुआ मजदूर होते हैं बेसिकली। अनुबंधित मतलब जो बंधुआ मजदूर होते हैं। तो भारत से क्या होता था बेसिकली, भारत से भी जो लोग हैं उन्हें कॉन्ट्रैक्ट साइन करा लिया जाता था, बाहर जो है उन्हें भेज दिया जाता था चार पांच छह साल के लिए, है ना। और बहुत सारे लोग तो आ भी नहीं पाते थे और उनकी बहुत बुरी कंडीशन हुआ करती थी। इनको जो है फीजी जैसे आइलैंड में, फीजी, मॉरिशस वगैरह जैसे आइलैंड पे, जो कैरेबियन आइलैंड की बात करें, इन जैसी जगहों पे भेजा जाता था। बगानों में बहुत बुरी तरह काम करवाया जाता था, तो उन्हें जो है अनुबंधित श्रमिक बोल देते थे। ठीक है, तो देखो अनुबंधित श्रमिक जो है वास्तविक अर्थों में जो एक बंधुआ मजदूर को संदर्भित करता है, जो एक विशेष नियोक्ता के लिए जो है काम करता है, किसी एक इंसान के लिए, है ना। भारतीय गिरमिटिया मजदूरों को जो है आमतौर पर Guyana, Suriname, Fiji, Mauritius, Caribbean द्वीप में जो है भेज दिया जाता था। उन्हें जो है झांसा देकर, मतलब उन्हें बहुत ज्यादा झूठा झांसा देके कि भाई वहां पे पैसा अच्छा मिलता है, कंडीशन अच्छी है, ये झूठा झांसा देके जो है भेजा जाया करता था। आगमन पर जो है मजदूरों को काम करने की जो है वास्तविक कठोर परिस्थितियों के बारे में जो है पता चला। गुलामी के इस नए रूप को जो है उन्नीस सौ इक्कीस में समाप्त कर दिया गया। तो भारत में याद रखना, ये ये प्रश्न आ सकता है कि भारत में जो बंधुआ मजदूरी थी, अनुबंधित श्रमिक जो थे, इस पर बैन कब लगा दिया गया? तो उस पर जो है उन्नीस सौ इक्कीस में जो है इसे खत्म कर दिया गया। ठीक है, अब क्या हुआ सुनो यहाँ पर, अब हुआ क्या है देखो, अब यहाँ पर थोड़ा सा हम आ जाते हैं प्रथम विश्व युद्ध पर। अब हमारी कहानी जो है प्रथम विश्व युद्ध पर आ गई है। देखो आपने क्या किया, देखो आपने जो अफ्रीका की कहानी जान ली, अफ्रीका की कहानी जान ली, और अफ्रीका में इन्होंने बहुत सारी चीजें करनी शुरू की। अफ्रीका में एक चीज और बताता हूं मैंने, इन्होंने जो सबसे बढ़िया चीज चीज, चीज क्या की इन्होंने यूरोपियों ने, कि वहां पर जो लोग थे ना, वहां पर लोग कुछ काम करना नहीं चाहते थे, तो वहां पर लोगों पर जो है टैक्स लगाना शुरू कर दिया। अफ्रीका में एक चीज छूट गई है शायद इसमें, वही बता रहा हूं मैं, अफ्रीका में कब्जा कैसे किया। अफ्रीका की एक कहानी तो सुन ली आपने, रिंडरपेस्ट फैला दिया। दूसरा तरीका क्या अपनाया कि अफ्रीका में जो लोग थे वो बेरोजगार थे, सॉरी बेरोजगार नहीं थे, अफ्रीका में जो लोग थे काम नहीं करना चाहते थे। काम क्यों नहीं करना चाहते थे? पैसा बहुत था उनपे। अब जब यूरोप के लोग आए, उन्हें तो काम करवाना था भाई बगानों में, अब ये काम कैसे करवाएं? तो इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने जो है पहले तो टैक्स बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। जब टैक्स बढ़ा देंगे, कर बढ़ा देंगे, तो ऑब्वियस सी बात आपको काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मजबूरन लोगों को काम करना पड़ा। दूसरी बात क्या की, जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी का जो मालिकाना हक होगा वो सिर्फ एक बड़े भाई को ही मिलेगा, एक भाई को मिलेगा। मतलब जैसे चार संतानें हैं, अभी क्या होगा, प्रॉपर्टी डिवाइड हो जाती है। आपके घर में भी तो ये होता है कि जैसे आपकी प्रॉपर्टी जो है, आपकी जितनी भी जमीन वगैरह है वो डिवाइड हो जाती है, चार भाई जो बहन है उनमें डिवाइड हो जाएगी। लेकिन यहां पर उन्होंने क्या किया कि सिर्फ एक को ही मिलेगी। जब एक को मिलेगी, मान के चलो चार भाई है, जब एक को मिलेगी तो बाकी के तीन तो काम करेंगे, है ना। तो ये सब जो है इन्होंने करना शुरू कर दिया अफ्रीका पे कब्जा करने के लिए। तो देखो अफ्रीका पे कब्जा कर लिया, अमेरिका पे तो कब्जा पहले ही कर लिया था, भारत तो तब तक गुलाम बन ही चुका था, है ना। तो इन्होंने किसी को नहीं छोड़ा, ऑस्ट्रेलिया पहले ही बन चुका था, किसी को भी नहीं छोड़ा इन्होंने, ठीक है। अब बात कर लेंगे भाई, आ, आगे आ जाते हैं। अब बात कर लेते हैं युद्ध में क्या हुआ। युद्ध की हम बात करें, कब की बात हो रही है? प्रथम विश्व युद्ध की बात हो रही है, उन्नीस सौ चौदह से अठारह तक प्रथम विश्व युद्ध चला। क्या हालत हुई इसकी हम बात कर लेते हैं। देखो यूरोप जो है प्रथम विश्व युद्ध का जो है वास्तविक केंद्र था। यूरोप क्या था? यूरोप जो है प्रथम विश्व युद्ध का वास्तविक केंद्र था। यूरोप किसके बीच में हुआ था प्रथम विश्व युद्ध? केंद्रीय शक्तियां और मित्र राष्ट्र, है ना। तो मित्र राष्ट्र में कौन था? मित्र राष्ट्र में जो है यूरोप था। यूरोप में कौन कौन था? तो ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका, रशिया, तो ये सब किसमें थे भाई? ये सब जो थे ये आप बोल सकते हो यहाँ पर अंतर प्रथम विश्व युद्ध में जो है काम कर रहे थे, प्रथम विश्व युद्ध में जो है ये लोग कर रहे थे, ठीक है ना। तो देखो सुनो यहाँ पर, सुनो जल्दी से सुनो, यूरोप जो है प्रथम विश्व युद्ध का जो है वास्तविक केंद्र था। अब यहाँ पे क्या हुआ, दुनिया ने जो है आर्थिक कठिनाइयों, राजनीतिक अस्थिरता का भी जो अनुभव किया। अब बात करें हम भाई, अब जब विश्व युद्ध चल रहा होता है भाई, जब कोई भी युद्ध चल रहा होता है तो ऑब्वियस सी बात है कि पूरी दुनिया में उसका असर पड़ता है। जैसे अभी यूक्रेन और रशिया का वॉर चल रहा है, लेकिन इसका असर जो है पूरी दुनिया में देखने को मिल रहा है, है ना। तो यहां पर क्या हुआ भाई, यहां पर जो है आर्थिक कठिनाइयां भी हुई, है ना। तो दुनिया की हम बात करें तो दुनिया ने जो है आर्थिक कठिनाइयां, राजनीतिक अस्थिरता ये भी देखा भाई। पॉलिटिकली जो चीजें होती है, अब देखो राजनीति की जब बात होती है तो यहां पर समझ लो, राजनीति एक ऐसा शब्द है जो भाई जो भी सरकार जो है, है ना, जो भी आप वोट वगैरह डालते हो, जो भी सरकारें हैं, जो भी हमारे जितनी भी हमारे पास स्टेट वगैरह है, सब किसका पार्ट हो जाता है, ये सब जो है राजनीति का पार्ट हो जाता है, है ना। ये फॉरेन रिलेशन जो होते हैं, कंट्री के बीच के जो रिलेशन होते हैं, ये भी किसका पार्ट है, राजनीति का पार्ट है। तो राजनीति में जो है अस्थिरता आ चुकी थी, है ना। इन कठिनाइयों और आर्थिक स्थिरताओं को अन्य जो है अस्थिरताओं के साथ जो है पूरा किया गया, जो द्वितीय विश्व युद्ध का जो है कारण बना। अब यही क्या हुआ, यहाँ पर आप देखोगे ये जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था इसमें जर्मनी हार गया था, और जर्मनी हार जाएगा तो यही क्या कारण बनेगा। अब जर्मनी पे क्या होगा भाई, जर्मनी पे बहुत यहां पर आप बोल सकते हो हार्श ट्रीटी इंपोज कर दी जाएगी। एक आप ट्रीटी मतलब एक संधि होती है बेसिकली, संधि जो है यहां पर डाल दी जाएगी किस पर, जर्मनी पर। फिर यही जो कारण बनेगा द्वितीय विश्व युद्ध का। तो ये बात बात की बात है, इस पर थोड़ा ध्यान मत दो, ये थोड़ा इग्नोर करो अभी, बाद में पता चल जाएगा आपको। तो प्रथम विश्व युद्ध के कारण जो है टैंकों, मशीन मशीन गनों, रासायनिक हथियारों और विमानों का जो है बड़े पैमाने पर जो है उत्पादन शुरू हुआ, है ना। दुनिया भर में जो है कामकाजी उम्र के पुरुषों को जो है सैनिक के रूप में भर्ती किया गया, ठीक है। अब क्या हुआ सुनो, <clears throat> होता क्या है, अब यहां पर बहुत स्थितियां देखने को मिलती हैं, अलग अलग स्थितियां देखने को मिलती हैं। अब क्योंकि यहां पर यूरोप जो है, यूरोप एक मुख्य केंद्र हुआ करता था, क्योंकि उस टाइम पर औद्योगिक क्रांति हो गई थी और यूरोप जो है एक उद्योग का मुख्य केंद्र हुआ करता था, लेकिन अभी प्रथम विश्व चल रहा था। तो ये किसमें बिजी थे ये लोग, ये किसमें बिजी थे, ये तो भाई मशीन गन बनाने में बिजी थे, ये तो बड़े बड़े हथियार बनाने में बिजी थे। तो अब यहाँ पे देखोगे आप, भारत का बहुत फायदा होगा। भारत का क्या फायदा होगा, अब जितनी भी डिमांड्स हैं ये भारत पूरी करेगा। भारत में जो औद्योगिक क्रांति आ जाएगी इस टाइम पर, आप देखोगे यहाँ पर भारत में उद्योग औद्योगिक क्रांति तो नहीं आएगी, उद्योग बहुत बढ़ जाएगा भारत में। क्यों बढ़ जाएगा, क्योंकि उस टाइम पर यूरोप जो था वो प्रथम विश्व युद्ध में व्यस्त था, ठीक है। तो इतनी जो चीजें आपको I hope clear हो गई होंगी, है ना। वैश्विक स्तर का महामंदी, अब होता क्या, देखो प्रथम विश्व युद्ध खत्म हो जाता है, है ना, प्रथम विश्व युद्ध खत्म हो जाता है और यहां पर आप देखोगे अमेरिका जो है हीरो बन के आता है। हीरो कहानी की तरह सुनो पूरे चैप्टर को, बाकी तो आप समझ ही जाओगे, समझदारी उतने हो। तो हीरो की <coughs> यहां पर अमेरिका जो होता है हीरो की तरह बन के आता है सामने, है ना। और अमेरिका क्या करता है, अमेरिका जो है दूसरे देशों को लोन देना शुरू कर देता है। क्यों? क्योंकि भाई युद्ध के बाद जो है आर्थिक स्थिति कमजोर हो गई थी, किसकी, पूरे यूरोप की, स्पेशली ब्रिटेन की, फ्रांस की। तो अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका ने लोन देने शुरू कर दिए प्लस जर्मनी जो हार गया था उसको भी लोन देना शुरू कर दिया कि भैया तुम भी लोन ले लो, पैसा दे दो। होता है ना कि जैसे किसी एक के पास बहुत ज्यादा पैसा है, किसी के कम पैसा है, तो उसकी हेल्प करने लगता है। तो यहाँ पर अमेरिका जो है सबकी मदद कर रहा था, है ना। और इसके चलते क्या हुआ, उन्नीस सौ उनतीस में जो है महामंदी आ गई। महामंदी क्यों आई भाई? तो इसका भी एक कारण है। कारण क्या है इसका? कारण यह है कि अमेरिका जो था उस टाइम पर बहुत ज्यादा उत्पादन कर रहा था और इनकी कृषि में इतना ज्यादा उत्पादन हो जाता है कि उतनी डिमांड नहीं होती, समझ रहे हो। जैसे उत्पादन हो गया इतना, डिमांड है इतनी, अब जो बचा हुआ है वो तो बेकार ही होगा, समझ में आ गया। अब मान के चलो डिमांड है एक किलो गेहूं की और सौ किलो गेहूं है, बचा हुआ निन्यानवे किलो तो बेकार ही हो जाएगा, कौन लेगा उसको। तो यहां पर जब उत्पादन बहुत बढ़ गया तो दाम बहुत गिर गए, ये हुआ था यू एस में। और जब दाम गिर गए तो किसान यहां पर बर्बाद हो गया भाई। किसान ने लगाए थे हजार रुपए और वो दो रुपए का कोई नहीं ले रहा। अब यहां पर किसानों ने लोन ले रखे थे किससे? बैंक से। अब बैंक जो है, बैंक लोन कहां से देती है? जो आप पैसे जो जमा करते हो बैंक में, बैंक उसी का तो लोन देती है। अब बैंक कहां से जो जमा, जिन लोगों ने पैसे जमा किए थे बैंक में, वो बैंक जो है पैसे कैसे देती है इन्हें? क्योंकि पैसे तो डूब चुके हैं, किसान पैसे कहां से दें? अब देखना यहाँ पर थोड़ा सा कड़ी जुड़ी हुई है यहाँ पर, तो बैंकें बर्बाद हो जाती है इनकी। और जब बैंकें बर्बाद हो जाती है तो अमेरिका क्या करता है, अमेरिका जो भी बाहर से चीजें आ रही होती है अमेरिका से, उसे बंद कर देता है। क्यों? क्योंकि अमेरिका में ही इतना प्रोडक्शन हो चुका है, अमेरिका में ही इतना उत्पादन हो चुका है, अब बाहर से मंगाने की जरूरत नहीं है। जब, और हाँ दूसरी बात क्या है, अमेरिका ने जिन जिन लोगों को पैसे देने शुरू किए थे, दे दिए थे, उनसे वापस मांगने शुरू कर दिए, भैया मेरे पैसे वापस लो, हम पे खुद पैसा नहीं, हम तुम्हें पैसा कह देंगे। तो यहाँ पर यूरोप है ना, ये जो यूरोप, पूरा यूरोप ले लो, भारत, इवन भारत भी, क्योंकि भारत से क्या था, भारत से अनाज जाया करता था, तो अनाज अब जाना बंद हो गया, तो भारत पे भी इसका असर दिखा। तो यहां पर इसको ही हम बोल देते हैं, इस पूरी सिचुएशन को हम बोल देते हैं महामंदी, है ना। तो महामंदी में क्या था भाई, उत्पादन जो है बहुत ज्यादा हो गया था यू एस में, है ना। और उन्नीस सौ उनतीस से तीस बत्तीस तक रहती है ये, रोजगार, उत्पादन, व्यापार और जितनी भी अन्य चीजें होती है इनमें कमी आ जाती है, ठीक है। कीमतों के साथ साथ जो है कृषि क्षेत्र पर जो है भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। और यहां पर कृषि क्षेत्र की हम बात करें, इसकी कीमतें भी जो है बहुत ज्यादा गिर जाती हैं, क्योंकि उत्पादन बहुत ज्यादा होता है, डिमांड जो है उतनी ज्यादा नहीं होती, ठीक है ना। तो कृषि उत्पादन के भी जो है गंभीर परिणाम हुए, है ना। तो ये मैंने जो आपको जो पूरा बताया है, आप देखोगे ना, ये वही बताया जो मैंने आपको जस्ट अभी बोला, वही लिखा हुआ है, इसमें कुछ अलग नहीं बोला मैंने, ये वही लिखा हुआ है जस्ट मैंने जो अभी बोला है। मैं पी पी टी पे देख के पढ़ाता नहीं हूं वैसे, है ना, तो मैं थोड़ा साइड में हट जाता हूं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये वही लिखा हुआ है जो मैंने जस्ट अभी बोला है, ठीक है ना। <clears throat> युद्ध के बाद की अर्थव्यवस्था, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब युद्ध हो गया, है ना, <clears throat> प्रथम विश्व युद्ध हो गया, उसके दो दशक बाद क्या हुआ, उसके दो दशकों बाद जो है विश्व युद्ध, दूसरा विश्व युद्ध छिड़ जाता है, ठीक दो दो दशक बाद। अब ये हिटलर की वजह से हुआ था बोलते हैं ऐसे, है ना। युद्ध के बाद जो है अमेरिका और सोवियत संघ जो दो महाशक्ति के रूप में है, पहली जो पहला सबसे बड़ा बदलाव हुआ वो हुआ कि जो अमेरिका जो होता है पूरी दुनिया की बड़ी महाशक्ति बन जाता है, और यहाँ पर जो सोवियत संघ जो होता है वो भी दुनिया की, ये दोनों जो है बड़ी महाशक्ति बन जाते हैं, है ना। और यहाँ पर सबसे बड़ा बदलाव क्या आता है, अब हुआ क्या देखो, द्वितीय विश्व युद्ध हो गया। अब द्वितीय विश्व युद्ध हो तो गया, लेकिन इसका असर बहुत दिखा यार। असर क्या दिखा, मतलब पूरी अर्थव्यवस्था जो होती है चकमाचूर हो जाती है, है ना। तो यहां पर अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए क्या बनाया गया, एक संघ बनाया गया पूरा, है ना। इसे हम बोलते हैं ब्रेटन वुड्स संस्था।
अब इसमें जितने भी बड़ी बड़ी शक्तियां होती हैं, जैसे जो द्वितीय विश्व युद्ध में जिन्होंने भाग लिया होता है, ये सब एक साथ आती है, एक मंच पे आती है और ये प्रण लेती है कि हम एक दूसरे की मदद करेंगे, है ना, और अपनी अपने देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाएंगे। क्योंकि भाई द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था और उससे जो है सारे देशों की जो अर्थव्यवस्था थी चरमरा गई थी। तो ये सारे जो है एक मंच पे आते हैं और इस मंच पर जो है आके ये अलग अलग नियम कानून बनाते हैं, अलग अलग कदम उठाते हैं ताकि इनकी देश की अर्थव्यवस्था जो है पटरी पर आ सके। तो इसको हम क्या बोल लेते हैं, इसको हम बोल लेते हैं ब्रेटन वुड्स संस्था, है ना। अब इसकी बात करें एक और, हाँ ये पूरा लिखा हुआ है जो मैंने पढ़ा है अभी, एक और स्थित अर्थव्यवस्था को जो है सुरक्षित करने के लिए संयुक्त राष्ट्र के जो है मौद्रिक और वित्तीय सम्मेलन द्वारा एक रूपरेखा तय की गई, जो अमेरिका ने जो है न्यू हैम्पशायर में स्थित ब्रेटन वुड्स में मदद करती है। तो बेसिकली ये हुआ कहां था, ये हुआ था न्यू हैम्पशायर में। न्यू हैम्पशायर एक जगह का नाम है। ये सम्मेलन कहां हुआ था, न्यू हैम्पशायर में, है ना। यहां पर जो है ब्रेटन वुड्स का जो है निर्माण किया जाता है। बेसिकली इसमें अलग अलग देश के जो लोग हैं, बहुत सारे देश के जो डेलीगेट्स हैं वो आते हैं और इसमें जो अलग अलग कदम उठाए जाते हैं, है ना। और यहाँ पर ब्रेटन वुड्स से दो यहाँ पर रिजल्ट निकलते हैं, दो संतानें निकलती हैं इसकी, उन्हें हम बोलते हैं विश्व बैंक और अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसे हम I am F भी बोलते हैं, है ना। तो ये कब से काम करना शुरू किया था उन्होंने, तो डेट याद रखना उन्नीस सौ सैंतालीस से इन्हें काम करना शुरू कर लिया था। ये बैठक मतलब आई कब थी, उन्नीस सौ पैंतालीस से आई थी शायद, चवालीस पैंतालीस से, लेकिन काम कब करना शुरू किया था तो उन्नीस सौ सैंतालीस से। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से इन्होंने काम करना शुरू कर दिया था, है ना। तो याद रखो ब्रेटन वुड्स से क्या हुआ, ब्रेटन वुड्स से क्या निष्कर्ष निकला, तो इन्होंने दो संस्थाओं का निर्माण किया, एक तो विश्व बैंक और दूसरा I am F मुद्रा कोष, ठीक है। चलिए, तो युद्ध के बाद के जो है <clears throat> पुनर्निर्माण के लिए जो है विश्व बैंक या पुनर्निर्माण और विकास के लिए जो है अंतरराष्ट्रीय बैंक की जो है स्थापना की गई। अब आप बोलोगे कि भाई सर ये जो विश्व बैंक जो है और ये जो अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष है इसमें अंतर क्या है? तो देखो अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है ना, इसको क्यों बनाया गया था, ताकि एक होता है ना जो बैलेंस जो होता है, जैसे कोई घाटे में है कोई फायदे में है, तो उसको बैलेंस किया जा सके। तो उसके लिए क्या बनाया था, उसके लिए जो है यहाँ पर <clears throat> आप बोल सकते हो ये I am F बनाया गया था, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, है ना। और अगर मैं विश्व बैंक की बात करूं, विश्व बैंक किस लिए बनाया गया था, तो विश्व बैंक को जो है सारे जितने भी देश हैं जिन्हें पैसों की जरूरत है, है ना, जिनकी जो अर्थव्यवस्था चरमरा रही है, उनकी पैसों की जरूरतों को कमी कमी पूरा करने के लिए, उनकी कमी जो है, कमी किस चीज की थी, पैसे की कमी थी, तो उस कमी को पूरा करने के लिए जो है यहाँ पर वर्ल्ड बैंक का जो है निर्माण किया गया था। और अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष का क्यों किया गया था, ताकि यहाँ पर जो भी दिक्कतें हो रही है, जैसे जो भी निर्णय लिए जाने हैं, है ना, पैसे को मैनेज कैसे करना है, जैसे होता है ना, देखो यहाँ पर विश्व बैंक का काम क्या था, पैसे देने का, जिनको पैसे की जरूरत है, और I am F का काम क्या था कि यहाँ पर पैसों को मैनेज कैसे करें, है ना, कोई डेफिसिट में कोई किसी के पास पैसा ज्यादा है किसी पे कम है, तो कैसे बराबर लाएं उसे, है ना, जिसको पैसा चाहिए उसको ज्यादा, किसको ज्यादा जरूरत है। तो बेसिकली दोनों संस्थाएं मिलकर काम किया करती थी, है ना। तो I am F की स्थापना जो है भारी अधिशेषों और सदस्य देशों के घाटे को संभालने के लिए की थी, मतलब जिन्हें घाटा हुआ है, जिनके पास सरप्लस है, उसको बैलेंस आउट करने के लिए, है ना। तो बैलेंस ब्रेटन वुड्स सिस्टम का जो आधार था, विभिन्न मुद्राओं के लिए एक निर्धारित विनिमय दर, है ना, डॉलर की जो है कीमतों को जो है सोने की कीमतों से जोड़ा गया, जिसमें जो है एक आउंस सोने की कीमत जो है पैंतीस डॉलर के बराबर थी। अन्य मुद्राओं को जो है डॉलर के मुकाबले अलग अलग निर्धारित दरों पर रखा गया। अब यहां पर सुनो हुआ क्या, यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बदलाव हुआ कि जितने भी जितनी भी मुद्राएं हैं उनको किसमें तोला जाएगा, डॉलर में। जैसे आज के टाइम पर होता है ना कि एक डॉलर बराबर, आज तो अस्सी से ऊपर चल रहा है, अस्सी रुपए, पचासी रुपए, एक डॉलर बराबर। तो हम डॉलर से कंपेयर करते हैं, मतलब सारी मुद्राओं को डॉलर में नापा जाता है। आपका सवाल आ गया सर यहां पर क्यों नापा जाता है, क्यों नापा जाता है इसमें, है ना, क्यों नापा जाता है, मतलब डॉलर में ही क्यों? क्योंकि मैंने बताया ना आपको अमेरिका उस टाइम पर महाशक्ति था और अमेरिका की करेंसी क्या थी, डॉलर था। तो यहां पर हर करेंसी को जो है किसमें नापा जाएगा, डॉलर में। और डॉलर एक निर्धारित करेंसी रहेगा, है ना। और डॉलर को किसने किसमें तोला जाएगा, तो डॉलर को जो है सोने में। तो यहां पर एक आउंस सोने के बराबर कितना था, एक आउंस सोने की कीमत थी पैंतीस डॉलर के बराबर, ठीक है, समझ जाओ। मतलब जितनी भी सारी दूसरी करेंसी है उन्हें डॉलर में तोला जाएगा और डॉलर हमेशा स्थिर रहेगा। और यहां पर डॉलर को जो है किसमें तोला जाएगा, सोने में। तो एक आउंस सोने के बराबर जो है पैंतीस डॉलर, ठीक है। तो ऐसा यहां पर कर दिया गया, है ना। अन्य मुद्राओं को जो डॉलर के मुकाबले अलग अलग निर्धारित, मतलब एक डॉलर जो है, एक डॉलर ये है, अब जितनी भी अलग मुद्राएं हैं तो एक डॉलर बराबर कितनी वो मुद्रा होगी, है ना। तो जैसे हमारी मुद्रा को भी डॉलर में तोला जाता है, ठीक है ना। तो देखो I am F और विश्व बैंक को जो है प्रसिद्ध रूप से जो है ब्रेटन ट्विंस कहा जाता है, मतलब जुड़वा संतान है, ब्रेटन वुड्स की जुड़वा संतान है जो ऐसे बोला जाता है, है ना। <clears throat> चलिए तो यहां पर क्लियर हुआ। चलिए उन्होंने अपना जो है परिचालन वर्ष, हाँ बेटा सत्तावन नहीं होगा, उन्नीस सौ सैंतालीस होगा, सही कर लेना, उन्नीस सौ सैंतालीस होगा, सत्तावन नहीं होगा। <clears throat> आगे बढ़े, उपनिवेशीकरण और स्वतंत्रता। अब यहां पर बात कर लेते हैं थोड़ा सा किसकी, हम भारत की बात कर लेते हैं। अब देखो हुआ क्या, एट the same time जो बड़ी बड़ी दूसरी अर्थव्यवस्था थी वो तो अपना काम कर रही थी भाई, इन्होंने तो बना लिया I am F, world bank वगैरह सब कुछ बना लिया। लेकिन यहां पर एक चीज और हुई बेटा, एक चीज क्या हुई भाई यहाँ पे, यहाँ पे ये हुई कि दूसरे भी तो देश थे, अरे भैया उन पर भी तो ध्यान दो जिन पर उपनिवेशवाद हुआ था, जैसे भारत भी उसी में शामिल था। हम तो गुलाम थे और बिल्कुल नए नए आजाद हुए थे, बिल्कुल नए नए आजाद हुए थे, तो हम तो एक बहुत ही गरीब देश थे ना उस टाइम पर हम तो, है ना। और हम जैसे पता नहीं कितने गरीब देश थे, अफ्रीका पूरा गरीब था, पूरा एशिया गरीब था। अब ये क्या करेंगे, इनकी कहानी आ जाती है। मतलब यहां पे तभी तो बात हो रही है उपनिवेशीकरण और स्वतंत्रता। अब हमें स्वतंत्रता मिल गई है और जैसे हमें मिली है ऐसे बहुत सारे देशों को मिली है, एशिया के, अफ्रीका के। हम तो गुलाम थे ना, तो हम अपनी अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए क्या करेंगे, हमारा तो कोई है ही नहीं, है ना। चलिए तो देख लेते हैं। तो एशियाई और अफ्रीका महाद्वीपों के अधिकांश देश समय से स्वतंत्र हो गए, ठीक है। नैम और यू एन ओ ने स्वतंत्रता का समर्थन किया, विकासशील देशों ने भी खुद को जो एक समृद्ध किया, ठीक है। हाँ, अब इन्होंने क्या किया देखो, अब जैसे ये जो विश्व बैंक थे और ये जो I am F जो बनाया गया था, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, अब ये किसको समर्थन देता था, ये जो है बड़े बड़े जो डेवलप्ड कंट्रीज है जैसे अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, इन सबको समर्थन देता था, इन सबको हेल्प देता था। लेकिन भैया डेवलपिंग कंट्री का तो कोई था ही नहीं, ये जो विकासशील देश है इनका तो कोई था ही नहीं। तो इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने अपना खुद का समूह बना लिया जी सेवेंटी, जी सतहत्तर। जी सतहत्तर में जितने भी सारे कौन थे विकासशील जो देश थे, इन्होंने मिलकर जो है किस चीज का सपोर्ट किया, इन्होंने मिलकर जो है नियो का सपोर्ट किया, एन आई ओ, नियो का। ये क्या है भाई, तो न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर की मांग की। अब इन्होंने क्या किया भाई, इसका मतलब क्या था, इसका मतलब ये था कि देखो ये चाहते थे कि इनके जो संसाधन है उसका कोई इस्तेमाल ना करे, इनके संसाधनों पर यही इस्तेमाल करें, ये खुद ही इस्तेमाल करें आपस में मिलकर। क्योंकि था क्या अभी तक, अभी तक ये था कि भाई बड़ी बड़ी ताकतें चली तो गई थी, इन्होंने देश तो उनका छोड़ दिया था, लेकिन अभी भी बहुत सारे देश ऐसे थे जिनके संसाधनों पर अभी भी उपनिवेशिक कंट्रोल था। तो इनका मेन मकसद क्या था? नियोन का मतलब था नई प्रणाली जो सदस्य देशों के उनके कच्चे माल, राष्ट्रीय संसाधनों और स्वदेशी रूप से उत्पादित वस्तुओं पर जो है पूर्ण नियंत्रण देती थी। मतलब कि भैया हमारे जो संसाधन है, हमारा जो कच्चा माल है, उस पर हमारा पूर्ण स्वतंत्रता होनी चाहिए, किसी बाहरी देश की जो है दखलंदाजी नहीं होनी चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने क्या बनाया था, जी सत्तर समूह का जो है निर्माण किया था। ठीक है, अब क्या हुआ देखो उन्नीस सौ साठ में जो है, अब यहाँ पे क्या हुआ, ब्रेटन वुड्स का अंत और भूमंडलीकरण। अब यहाँ पर ब्रेटन वुड्स का अंत कैसे होगा और भूमंडलीकरण कैसे शुरू होगा, इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो उन्नीस सौ साठ में जो है अधिक दखल अंदाजी करने के कारण अमेरिका की ताकतों में कमी आने लगी, सोने की तुलना में जो डॉलर अपनी कीमतों को जो बचा नहीं पाया। अब हुआ क्या, सुनो यहाँ पर हुआ ये कि अब देखो मैंने क्या बताया था, मैंने बताया था कि देखो अब जैसे बहुत सारे देश क्या हो रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं भाई, और उनकी जो मुद्रा है उसकी कीमत भी आगे बढ़ रही है, लेकिन मैंने बताया कि डॉलर की कीमत तो स्थिर है। तो यहां पर अमेरिका को यह चीज पसंद नहीं आई, है ना। अमेरिका अमेरिका ने अमेरिका को लगा कि हमारा डॉलर तो स्थिर है भाई, और बाकी हम अपने डॉलर से कंपेयर करें बाकी मुद्राएं बढ़ती जा रही हैं, तो ये अमेरिका को ये चीज पसंद नहीं आई। और आपको पता होना चाहिए I am F और वर्ल्ड बैंक को बैक कौन कर रहा है, अमेरिका ही तो कर रहा है, है ना। तो यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर क्या हुआ, सोने की तुलना में जो है डॉलर अपनी कीमतों को खोता जा रहा था, डॉलर अपनी कीमतों को खोता जा रहा है। तो इस तरह से जो है निर्धारित विनिमय दर की जो है व्यवस्था हुई और अस्थायी विनिमय दर को परिपाटी हुई। तो यहाँ पर क्या, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर यहाँ पर एक निर्धारित विनिमय दर की जो व्यवस्था शुरू होती है, मतलब एक जो निर्धारित विनिमय दर जो है व्यवस्था, और यहाँ पर अस्थायी विनिमय दर की जो है परिपाटी शुरू हुई। मतलब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर अब जो मुद्राएं होंगी ये किस हिसाब से बढ़ेंगी कि भाई जैसे जिसकी इकोनॉमी चल रही है, जैसे जिसकी अर्थव्यवस्था चल रही है, वैसे जो मुद्राएं जो होंगी वैसे चेंज हो जाया करेंगी, है ना। फ्लोटिंग रेट सिस्टम बोलते हैं जैसे हम, मतलब मुद्राएं जो है आपकी इकोनॉमी कैसी चल रही है। जैसे आपने देखा होगा ना, कुछ खराब होता है तो हमारे देश का जो रुपया है कम हो जाता है, कुछ भी देश में बुरा हो गया, आतंकवादी हमला हो गया, है ना, कोई कंपनी के शेयर्स नीचे गिर गए, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आप देखोगे ना कि यहाँ पे जो काइंड ऑफ जो रुपया जो होता है इसकी कीमत गिर जाती है डॉलर के मुकाबले। तो ये क्या है, ये फ्लोटिंग रेट सिस्टम है। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर आपकी जो इकोनॉमी जो है, आपकी जो अर्थव्यवस्था जैसा परफॉर्म कर रही है वैसे आपका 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 रुपया जो है, आपका जो आपकी जो मुद्रा जो है वो परफॉर्म करेगी, है ना। तो यहाँ पर वही सिस्टम इन्होंने अपना लिया, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तर के दशक में के मध्य के बाद जो अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय व्यवस्था कई मायने में बदल गई। पहले विकसित देश किसी भी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से वित्तीय सहायता की मांग कर सकते थे, लेकिन अब जो है उन्हें पश्चिम के वाणिज्य मामलों और निजी ऋण समझौते के ऋण लेने के लिए बाध्य होना पड़ा। अब यहाँ पे सुनो, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे क्या हुआ देखो, यहाँ पे पहले क्या जो विकसित देश जो थे ना वो क्या करते थे, वो जो है अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से जो है वित्तीय सहायता लेते थे। वित्तीय सहायता जो विकसित देश जो है ये क्या करते थे, I am F से लोन ले लिया, किससे लोन ले लिया, I am F से, वर्ल्ड बैंक से लोन ले लिया। अब क्या भाई, अब इनके देश में क्या, इनके देश में जो प्राइवेट बैंक है उनसे जो है ये निजी सहायता ले रहे थे, इनसे जो है ये निजी समझौता कर रहे थे, है ना। तो उसके लिए उन्होंने बाध्य होना पड़ा। क्यों हो रहा था ऐसा? क्योंकि ये चाहते थे कि पूंजीवादी आगे बढ़े, मतलब यहाँ पे पूंजीवाद जो है, कैपिटलिज्म जो है वो आगे बढ़ रहा था। तो यहाँ पे क्या चाह रहे थे, यहाँ पे चाह रहे थे कि अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं जो है ना इनसे लोन ना लें या हमसे लोन लें। हमसे लोन लेंगे तो क्या होगा भाई, हमसे लोन लेंगे हमें, और भाई क्योंकि ये जो वाणिज्य संस्थाएं जो है ये कैसी थी, प्राइवेट थी। तो ये क्या करेंगे भाई, ये अपना मुनाफा मैक्सिमम करेंगे, तो इन्हें मुनाफा कमाना था अपना। तो यहाँ पे आप देखोगे कि जो अब पश्चिमी जो देश है ना, ये क्या करेंगे, ये ऋण लेने के लिए जो है ये प्राइवेट बैंक है, इनसे समझौता करेंगे। अब आप देखोगे कि जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं जैसे I am F, world bank, अब ये जो है विकासशील देशों को भी जो है लोन देने लगेंगी, है ना। तो आप जैसा आपने सुना होगा भारत ने वर्ल्ड बैंक से लोन लिया, लेते रहते हैं, अब इन्होंने हमारी भी सहायता करनी शुरू कर दी है। तो देखो इससे जो है कई बार विकासशील देशों में जो है कर्ज की समस्या, बेरोजगारी और आय में गिरावट की समस्या पैदा हो गई। आ, कई जो है अफ्रीकी और लैटिन अमेरिकी देशों को जो है इस तरह से जो है काम करना पड़ा। उन्नीस सौ उनचास की क्रांति के बाद जो है चीन के बाकी हिस्सों से अलग हुआ। अब चीन ने जो है नई आर्थिक स्वायत्तता को जो है अपना बना लिया और विश्व की अर्थव्यवस्था के करीब आने लगा। कई पूर्वी यूरोपीय देशों में जो है सोवियत शैली की नई साम्यवाद के पतन के बाद जो है नए देश भी जो है विश्व की अर्थव्यवस्था में हिस्सा बन गए। अब सुनो, यहां पर बहुत ही बड़ा बदलाव हुआ। सुनना अब हुआ क्या, देखो अब चीजें धीरे धीरे आगे बढ़ रही हैं। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बोला था कि भाई ये जो चाइना है ना, चाइना ने क्या किया था, अपने आप को जो अलग थलग कर लिया था विश्व से। अब चाइना ने क्या किया, चाइना किसकी राह पर था, चाइना जो है था वो यू एस एस आर की राह पर था, साम्यवादी था, साम्यवादी सोच का था ना यू एस एस आर, कि भैया जितना भी उत्पादन होना चाहिए उस पर कोई एक व्यक्ति कंट्रोल ना करे, तो ऐसी सोच का चाइना था। लेकिन यू एस एस आर टूट गया और जैसे यू एस एस आर टूटा तो चाइना को लगा कि हमें जो है बाकी देशों से संपर्क बनाने चाहिए, है ना। और जब बाकी देशों से संपर्क बनाने शुरू किए चाइना ने, तो यहां पर एक अलग चीज बनती है। अब देखो यहां पर यहां पर जो है वैश्वीकरण शुरू होगा। वैश्वीकरण मतलब जो हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे अर्थव्यवस्था के। अब यहां पर हो गया क्या, सुनो, यहां पर बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज होगी। यहां पर जितनी भी एम एन सी कंपनी है, एम एन सी कंपनी मतलब बहुराष्ट्रीय कंपनी जो एक से ज्यादा देशों में अपना बिजनेस चलाती हैं, ये क्या करेंगी, ये अपना प्रोडक्शन किसी एक ऐसे देश में सेट करेंगी जहां पर श्रम जो होता है सस्ते में होगा। अब श्रम सस्ते में कहां मिलेगा, भारत में, चाइना में, है ना। तो यहां पर एक मेजर शिफ्ट देखने को मिलेगा। देखो जैसा आप देखते हो ना, जैसे अमेरिका की हम बात करें, जैसे कहने को तो भाई फैक्ट्री कहां पर है, एप्पल एप्पल का जो हेडक्वार्टर है कहां पर है, यू एस में, लेकिन प्रोडक्शन कहां हो रहा है, इंडिया में हो रहा है, चाइना में हो रहा है। तो अब यहां पर आप देखोगे एक मेजर शिफ्ट जो है यहां पर नजर आएगा, क्योंकि यहां पर श्रम जो होगा सस्ता होगा, जो हमारे डेवलपिंग नेशन है, क्योंकि यहां पर बेरोजगारी बहुत ज्यादा होगी, और जब बेरोजगारी ज्यादा होगी तो यहां पर क्या होगा, यहां पर अलग अलग कंपनियां आएंगी और कम काम कम दाम में जो है यहां पर काम करवाएंगी, ठीक है। तो यहां पर आप देखोगे एक बहुत ही बड़ा जो है एक मेजर शिफ्ट आएगा। यहां पर आप देखोगे जो डेवलपिंग नेशन जो है, जो विकासशील देश जो है, ये आप जो है तरक्की करते हुए दिखाई देंगे। और आज भी क्या चल रहा है, आज जो है हमारा वक्त ही चल रहा है, अब हमारा गोल्डन एरा शुरू हो चुका है। इसी के साथ जो हमारा चैप्टर है फिनिश हुआ। I hope आपको सारी जो चीजें इस चैप्टर में समझ में आ गई होंगी। अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।